तो जापान की कहानियाँ भाई मैं आपको बताता हूँ कि भाई वहाँ पे लड़कियों के अंडरगारमेंट्स निकलते हैं वेंडिंग मशीन में से, यूज्ड। वहाँ पे ना गर्लफ्रेंड भी रेंट पे मिलती है जापान में।
अच्छा।
आप एक गर्लफ्रेंड रेंट पे ले सकते हो। साइट्स हैं, बाकायदा साइट्स हैं, लड़की चूज़ करो, जो जो आपको सर्विसेज चाहिए उस हिसाब से करो। भाई हम फिलाडेल्फिया करके एक शहर है यूएसए में, दोनों तरफ लोग पड़े हुए हैं ज़मीन पे, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, सब लोग ड्रग कर रहे हैं। ड्रग के बारे में बात करते हैं, वो एक ऐसी ड्रग है भाई, उसका नाम है ट्रैंक।
तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और मजेदार एपिसोड में। आज जो हमारे गेस्ट है ना, इनकी डिमांड बहुत ज्यादा आ रही थी हमारे कमेंट सेक्शन में, तो हमने कहा भाई आपकी डिमांड हमारे सर आंखों पर। आज हमारे साथ मौजूद है yatridoctor नवांकुर भाई। ये भाई 113 कंट्रीज ट्रैवल कर चुके हैं और क्योंकि आपको हमारे ट्रैवल वाले podcast में बहुत मज़ा आता है, अलग-अलग देशों की बातें जानने में बहुत मज़ा आता है, तो हमने कहा भाई प्लीज़ आओ और आप यहाँ पर हमारी जनता को थोड़ी बातें बताओ अलग-अलग देश की। तो भाई स्वागत है आपका।
Thank you Shubham भाई, thank you पीयूष भाई, thank you दीपक भाई।
स्वागत है भाई।
कंफ्यूज हो जाता हूँ भाई, इतने सारे लोग podcast ले रहे हैं।
पर भाई 113 कंट्रीज मानना पड़ेगा यार। अब गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड पे कुछ बनाने का वो है क्या आपका कि सबसे पहले मुझे करनी है, सबसे ज्यादा करनी है ट्रैवल?
इंडिया में मैं कर सकता हूँ, अभी मैं रिकॉर्ड ले सकता हूँ यंगेस्ट इंडियन का, जो सारी कंट्री 197 गया हो, क्योंकि अभी तक मतलब गए हैं, एक दो ही इंडियन गए हैं, पर मैं यंगेस्ट का खिताब मैं ले सकता हूँ अभी।
अच्छा। वाह यार, मजा आ जाएगा आपको ऐसा कुछ अवार्ड मिल जाए तो।
<laughs>
भाई वैसे ये बताओ, ट्रैवल करने का चस्का आया कहाँ से आप में?
भाई ट्रैवल करने का चस्का तो पहले से ही था। पहले मतलब कोचिंग इंस्टीट्यूट में मैं यहाँ पे मेडिकल की तैयारी कर रहा था, तो मतलब चस्का था, तो घर से मिलते थे दो चार हज़ार रुपये, तो वहाँ से दोस्तों के साथ चले गए शिमला, सिक्किम चले गए, मतलब पैसे जोड़ जोड़ के चले गए। फिर क्या होता था भाई, एक जो फॉरेन घूमने का चस्का आया ना, वो मेरे को स्कूल से आया, क्योंकि मेरा स्कूल काफ़ी हाई फाई था। मेरे पेरेंट्स ने मतलब काफ़ी हाई फाई स्कूल में एडमिशन करा दिया था अपने लेवल से ऊपर के मैं। तो उसमें क्या होता था भाई कि 2006-7 में वो स्कूल इंटरनेशनल टूर लेके जाता था। सबसे पहला टूर वो हांगकांग लेके गए थे सत्तर हज़ार रुपये में, मेरे को आज तक याद है। मैंने बड़ी जिद करी थी कि पापा भेज दो यार, भेज दो, कहते हैं हमारा बजट नहीं है भाई इतना भेजने का तेरे को हांगकांग हांगकांग सत्तर हज़ार पाँच दिनों के। तो मैंने कहा चलो कोई बात नहीं। मेरे दो दोस्त गए, मेरे को बड़ा बुरा लगा, बड़े करीबी दोस्त गए थे उस टूर पे। फिर भाई ट्वेल्थ क्लास में वहाँ वो लेके गए यूएसए का टूर दो लाख रुपए का। मैंने बड़ी जिद करी, पर मैं फिर समझ गया फैमिली प्रॉब्लम्स, तो मैंने कहा चलो कोई नहीं। फिर वहाँ से ऐसा लगा एक गांव से भी एक बंदा इटली चला गया अपने पेरेंट्स के साथ रहने, बहुत ही मतलब गांव का जैसे मतलब बचपन का यार होता है ना, वो चला गया। मेरे को बड़ा रोना आया उस दिन, मैंने कहा यार मैं कब घूम पाऊंगा, ऐसे जाना है मेरे को। तो मैंने पापा को जिद करी, मैंने कहा पापा थाईलैंड चलते हैं। और 2010 में मैं पापा के साथ थाईलैंड गया था। मैंने कैसे कन्विंस किया कि पापा वहाँ जाके ना हम टीवी लेके आ जाएंगे और टीवी लेके यहाँ पे बेच देंगे।
ठीक है। तो हम दो टीवी लेके आए थे, वो आके बेच दिए। तो मैंने कहा पापा थोड़ी रिकवरी हो जाएगी हमारे पैसों की, और क्या कहते हैं टूर भी थोड़ा सस्ता पड़ जाएगा। तो सबसे पहला टूर मैं पापा के साथ थाईलैंड गया था। सुनने में बड़ा अजीब है।
वाह, गए तो पापा के साथ, वो भी था
और वो भी टीवी लेने।
भाई, अलग ही सीन है। तो फिर
फिर भाई उसके बाद मेरे को पता चला कि यूट्यूब से ना कमाई भी होती है।
हाँ।
तो मैंने कहा यार, मैं मेडिकल स्कूल में पढ़ रहा था अपने मेडिकल कॉलेज में, तो मैंने थोड़े बहुत पैसे जमा कर लिए, बीस तीस हज़ार रुपये। एक दिन मैंने कहा यार हिम्मत करके ना टिकट बुक कर ही देता हूँ, फिर तो मना कैसे ही करेंगे। तो मैंने टिकट बुक कर दी, घर पे बताई, मम्मी बोली मामा को ले जा अपने साथ, पापा को ले जा, अकेला थोड़ी ना जाएगा, अकेला कैसे भेज दें। मैंने कहा विश्वास करो हर बंदे को लेके जाऊंगा तो खर्चा नहीं निकलेगा मेरा। तो फिर मैं पहला टूर गया भाई, दूसरा टूर, तीन टूर
कहाँ पर गए आप बीस तीस हजार में?
मैं बत्तीस हज़ार रुपये में भाई सिंगापुर मलेशिया सात दिन घूम के आया था, जिसमें वीज़ा, फ्लाइट, घर से ऊबर भी मैंने जोड़ दी थी, सब कुछ, खाना पीना रहना, बत्तीस हज़ार मैंने खर्च करे थे।
क्या बात कर रहे हो
भाई ये तो बहुत सही बजट
भाई? सिंगापुर तो महंगी कितनी कंट्री है यार, सिंगापुर तो बहुत महंगा है।
महंगी कंट्री है वही। तीन दिन सिंगापुर रुका था मैं, पाँच दिन मलेशिया रुका था, तो सात आठ दिन का टूर था।
अच्छा।
तो उसके बाद मैंने दो टूर के लिए और पैसे लिए। उसके बाद मैं गया था रशिया, जो मतलब इंडिया में इतना फेमस हो रखा है आज।
सीधा घाट में चले गए।
<laughs> हाँ, तो मैंने कहा यार
कह रहे छह हजार क्या दूंगा, सीधा वहीं जाके दूंगा।
सीधा वही जाके। <laughs> तो रशिया था, पंद्रह दिन का टूर था और मैं पैंतालीस हज़ार में करके आ गया था।
अच्छा।
पंद्रह दिन फ्लाइट व्लाइट सब मिला के। फिर दो तीन दिन, दो तीन टूर का मैंने पापा मम्मी से पैसे लिए थे। उसके बाद यूट्यूब ने देना शुरू कर दिया। फिर मैंने कहा यार अच्छी कमाई हो रही है इस चीज़ से। और मेरा मतलब जो चैनल चला था वो जापान से चल गया था। जापान एक अलग दुनिया है, वो सबको देखने में बड़ा इंटरेस्ट था, क्योंकि शुरू से ही देख रहे हैं हम शिनचैन, डोरेमोन वोरेमोन, ये सबको पता है, तो इसलिए मतलब वो चल गई थी मेरी सीरीज़।
तो घर वाले खुश हैं अब? जैसे पहले आप नहीं जा पाते थे, अब ट्रैवल से ही कमा रहे हो, यूट्यूब के थ्रू कमा रहे हो आप।
तो भाई जैसे आपको पता है कि मैं डॉक्टर हूँ, तो छः साल मैंने पढ़ाई करी यहाँ मुजफ्फरनगर में, और पापा मम्मी प्राइवेट कॉलेज था, पढ़ाई बहुत महंगी है, अस्सी पचासी लाख रुपए उसमें लग गए, ठीक है। तो ये करवाने के बाद पेरेंट्स ने इतना पैसा लगाया, इतना टाइम लगाया, और उनको कन्विंस करा मैंने कि भाई मेरे को अभी डॉक्टरी नहीं करनी है, मेरे को इंटरेस्ट है ट्रैवल में और मैं ट्रैवल ही करूँगा। तो फिर पता चला भाई धीरे धीरे जैसे मेरे दोस्त जॉब लगने लगे, यहाँ डॉक्टरी की लगने लगे। मैंने छः महीने अपने कॉलेज में खुद काम किया इमरजेंसी डिपार्टमेंट में। तो वहाँ पे जो सैलरी मिल रही थी ना, वो जो यूट्यूब से मैं उस टाइम कमा रहा था ना, उससे दस गुना कम मिल रही थी। तो मैंने कहा यार ये तो वर्थ नहीं है ना, डॉक्टर्स की वैल्यू नहीं है। यूएस में जाके करता पाँच छः करोड़ रुपए सैलरी है वहाँ पे साल की डॉक्टर्स की, पर यहाँ पे वैल्यू नहीं लगी। तो मैंने कहा यार छोड़ो ये सब। मैंने कन्विंस करा कि थोड़े दिन दे दो मेरे को, दो तीन साल दे दो, दो तीन साल बाद कर लूँगा, डिग्री तो है मेरे पास, उसके बाद पीजी करना हो कुछ भी करना हो मैं कर लूँगा, पर मेरे को दो साल दे दो हाथ जोड़ के कि मेरे को करना है। और मेरे पेरेंट्स इतने सपोर्टिव भाई, उन्होंने बोला छोड़ दे भाई तू डॉक्टरी छोड़ दे, तेरा जो मन में आ रहा है कर ले, हम तेरे साथ हैं।
भाई ये को, कोई करता नहीं है ऐसे, क्योंकि डॉक्टर ही तो बहुत बड़ी चीज है भाई, कोई जैसे आपने करी है।
मेरे मतलब मैं
और इंडियन पेरेंट्स ऐसे होते हैं कि भाई डॉक्टर ही करो और वही कर रहा है और फिर वो मना करे कि मुझे कुछ और करना है तो धक्का लगता है एक।
वही कि भाई इतने मेरे को भी ऐसा लगता है कि ना इतने पैसे लगाए पेरेंट्स ने और मैं वो चीज़ नहीं करा, तो मैंने कहा कोई नहीं, मैं आपको ये सारे पैसे, पैसों की तो बात ही नहीं। उन्होंने कहा भाई हमको पैसों लेना देना ही नहीं है, तो हमने खुशी के लिए कराया कि बे, बेटा डॉक्टर है, मेरा छोटा भाई भी डॉक्टर ही है, वो भी कर रहा है, तो मैंने कहा इससे करा लेना जितनी करानी हो। <laughs> मेरी वाइफ डॉक्टर आएगी उससे करा लेना, मेरे को बकस दो दो तीन साल के लिए, तो उन्होंने छोड़ दिया।
तो भाई उसका बताओ जो आप अपने पापा के साथ गए थे थाईलैंड वो कै, उनके साथ कैसा था एक्सपीरियंस वो जानना चाह रहा हूँ मैं क्योंकि ये कुछ अलग ही निकल के आया होगा।
भाई उस टाइम तक ना 2010 में थाईलैंड इंडिया में इतना फेमस नहीं था जो अब हो रखा है, ठीक है। पर मतलब मेरे को ये याद है कि बस वाले हमको वॉकिंग स्ट्रीट पे लेके गए थे और वहाँ पे उसने बस वाले ने कुछ बोला था कि मतलब बस में हम ग्रुप टूर में गए थे ना, तो बस वाले ने कुछ बोला था कि यहाँ पे लेडी बॉयज हैं, इनसे बच के रहना, ये है वो है। अब मेरे को उतना उस टाइम समझ में नहीं आया, पर मेरे दिमाग में वर्ड रह गए और फिर मेरे को पाँच छः साल बाद समझ में अच्छा ये कह रहा था वो, तो इसलिए पापा और मैं उतरे नहीं थे वहाँ पे वॉकिंग स्ट्रीट।
अच्छा। अच्छा <laughs> और मसाज मसाज नहीं कराई?
अंकल समझे क्या कह रहा है ये।
नहीं, मैं साथ नॉर्मल कराई थी मैंने।
<laughs> नॉर्मल का ही मजा है भाई, नॉर्मल का ही मसा है, मजा है, क्योंकि वो दूसरे वाले मसाज नहीं करते, वो एक ही ताल के पीछे रहते हैं कि कब टिप मिले हमें, कब हम इनको भेजें और कब नया बंदा आए।
नॉर्मल ही करानी।
वो एक ही नब्ज पकड़ते हैं,
हाँ।
हाँ।
पर नॉर्मल वाली ढूंढनी बहुत मुश्किल है ना वहाँ।
सही बात है सही बात।
नॉर्मल मसाज तो मिलती है वैसे आज।
नॉर्मल बाहर बाहर मिल जाती है, अंदर अंदर दूसरी।
जो अच्छे दिख रही है बिल्डिंग वो सही रहती है कि भाई हाँ यहाँ पे हाइजीन है तो वहाँ पे जाके आपको नॉर्मल मिल जाएगी। लेकिन जहाँ पे गंदे वो होंगे गंदा बना हुआ होगा वो बेकार हो कुछ
पर आप घर पे आके कहोगे नॉर्मल लेके हम यकीन थोड़ी ना कर रहे हैं वो।
वो तो कोई भी यकीन नहीं करेगा थाईलैंड जाके आपने मसाज ली तो यही बोले।
मैं अपने दो दो दोस्तों को लेके गया था थाईलैंड 2010 के बाद 2022 में गया था। वो दोनों दोस्त मेरी वीडियो में कह रहे भाई पूरे गांव में बदनाम हो गए अब। <laughs> एक ताऊ भी आके पूछ रहा है मेरे से, बेटा थाईलैंड गया था और मसाज तो ली होगी। <laughs>
मतलब वो वाली बात हो जाती है, किया कुछ नहीं, बदनामी वैसी ही हो गई।
ये है थाईलैंड के साथ। नाम सुनते ही थोड़ा मुस्कुरा जाते हैं लोग हाँ, थाईलैंड जा रहा है ऐसे ऐसे हो जाता है रिएक्शन।
भाई अब बिना किसी देरी के शुरू करते हैं देशों की बात करना। तो सबसे पहले हम उस देश पे चलते हैं जहाँ की बहुत हाइप है, यूएसए सुपर पावर है, बहुत तगड़ा वहाँ पे लाइफस्टाइल है, लोगों को वहाँ जाना है, वहाँ का वीज़ा बहुत मुश्किल से मिलता है।
हम्म।
पर आपने कुछ अलग ही साइड एक्सप्लोर करी है, आपकी वीडियोस में भी हमने देखा है लोग अलग ही तरह के ड्रग्स कर रहे हैं वहाँ पे। आपने बताया चोरी भी एक अमाउंट तक लीगल कर दी गई है, क्योंकि वो मैं चाहता हूँ आप खुद अपने मुंह से लोगों को बताओ कुछ फैक्ट्स।
भाई यूएसए का मेरा ड्रीम था शुरू से। 2019 में मेरा वीज़ा कर दिया रिजेक्ट, मैंने कहा चलो अब नहीं करेंगे, पर मैंने 2023 में वीज़ा ले लिया बाहर से, किसी और देश से यूएस का वीज़ा ले लिया मैंने। तो भाई यूएस का मेरा ड्रीम था कि मेरे को दो जगह विजिट करनी है बस, लास वेगस और टाइम स्क्वायर। मैंने कहा ड्रीम डेस्टिनेशन क्यों हर मूवीज़ में देखी है। तो पहले तो मेरी सबसे पहली सिटी जब मैं यूएस गया मेरी वेगस थी।
हवाई से सबसे पहले मैं वेगस गया तो वेगस घूमी मैंने, फिर उसके बाद मैं अलास्का चला गया, वापस आ गया। अब मेरे को एक दोस्त मिल गया वहाँ पे जो कहता भाई मैं तेरे को असली साइड दिखाऊंगा यूएसए की क्या होती है। मैंने कहा ठीक है भाई। जब यार न्यूयॉर्क की सबवे में गए हम, तो ऐसा लोग उल्टी कर रहे हैं, वहीं पे मूत रहे हैं, वहीं पे होमलेस पड़ा हुआ है यार, दिल्ली मेट्रो मिलेगा ही नहीं है सब कभी। फिर उसने कहा भाई एक ऐसी सिटी लेके जाऊंगा जहाँ पे रियल लाइफ ज़ॉम्बीज़ हैं। मैंने कहा भाई ज़ॉम्बीज़ ये तो मूवी में देखा है। मैंने कहा चलो भाई आप लेके चलो मेरे को। भाई हम फिलाडेल्फिया करके एक शहर है यूएसए में, वहाँ पे मैं बस से उतरा, डाउनटाउन में उतरा मैं तो अपने बस से, सही लग रहा है यार शहर, बिल्कुल साफ सफाई है। मैंने कहा यार ये कहाँ पे है? तो फिर वो कहता अब चलते हैं हम ज़ॉम्बी के टाउन में, ठीक है। तो वहाँ से हम अंदर गए, गाड़ी चलाई होगी हमने 10-15 किलोमीटर मेन डाउनटाउन से, जैसे कनाट प्लेस से थोड़ा अंदर चले गए दिल्ली के। भाई हम रात को गए वहाँ पे, भाई वहाँ पे ना रोड के दोनों तरफ दुकानें हैं, ऊपर से जा रही है मेट्रो की लाइन, ठीक है, वो लोहे वाली मेट्रो है, दिल्ली से थोड़ी अलग है जैसे आपने फिल्मों में देखा होगा। दोनों तरफ लोग पड़े हुए हैं ज़मीन पे, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। वॉलमार्ट एक सुपर स्टोर है वहाँ पे, उसकी टोकरी लेके उसी में अपना सामान रखते हैं, चोरी करके लेके आए हुए हैं टोकरी, वो उसी में सामान रखते हैं और वही उनका घर है। टेंट लगा रखे हैं लोगों ने। फिर हमने गाड़ी जब घुमाई, पुलिस वाले वहीं पे हैं भाई, सब लोग ड्रग कर रहे हैं, ड्रग के बारे में बात करते हैं।
अच्छा।
वो एक ऐसी ड्रग है भाई, उसका नाम है ट्रैंक। ट्रैंक अगर आपने ले ली ना तो आपको 5-6 दिन तक तो होश ही नहीं रहेगा और आप ज़ॉम्बीज जैसी हरकतें करोगे, ऐसे रहेंगे लोग, ऐसे रहेंगे, उनको होश नहीं होगा, आप कुछ भी बोलोगे उनको होश नहीं होता।
तो ये ड्रग है कैसा कि तो ये आ, कैसे नी, आ, नी, मतलब नीडल टाइप।
नीडल से लेते हैं और इतनी सस्ती है भाई। हमने पूछा एक बंदे से कि कितने की ड्रग आती है, कहता तीन डॉलर में तीन डोज आती है। अब तीन डॉलर अमेरिका वालों के लिए क्या है यार, ढाई सौ रुपये तो इंडिया में भी कुछ नहीं है, इतने में तो एक दारू की बोतल नहीं आती इंडिया में, तो मस्त नशा कर रहे हैं वो लोग।
अरे तेरी।
तो भाई वहाँ पे हम गए, इतनी तो गंदगी, सब लोग ड्रग लेके पड़े हुए हैं और उनको होश नहीं है, वो मतलब ज़ॉम्बी की तरह एक्ट कर रहे हैं। पूरा हाथ, मतलब मैंने एक बंदे का देखा, पूरा हाथ में सौ से दो सौ नीडल के मार्क्स हैं। तो हमने एक बंदे को कहा कि भाई तू हमको इंटरव्यू दे, पाँच डॉलर ले ले हमसे, हमको इंटरव्यू दे दे। पाँच डॉलर लिए उसने, उसकी बंदी भी नशेड़ी, उसका वो भी नशेड़ी, जैसी पाँच डॉलर लिए पहुंच गए ड्रग्स लेने।
अच्छा।
वहाँ पे एक तो ये सिटी थी भाई वहाँ पे फिलाडेल्फिया।
और और थोड़ा बता सकते हो क्या क्या हरकत कर रहे थे वो?
भाई रोड पे चल रहे हैं, उनको नहीं पता। पुलिस वाले, मैं तो ये देख के हैरान हूँ यार, यूएस इतना फेमस है, पुलिस वाले वहीं पे खड़े हैं, वहीं पे ड्रग की डीलिंग हो रही है, ड्रग डीलर भी वहीं पे, ड्रग लगाने वाले भी वहीं पे हैं। सड़क पे आप चलोगे ना, जैसे सिरिंज का होता है, वहाँ पे ऑरेंज कलर की कैप होती है सिरिंज की, इतनी सिरिंज की कैप पड़ी है वहाँ पे, आप नीचे देखोगे सिरिंज ही सिरिंज, सिरिंज ही सिरिंज।
मतलब ये वाला ड्रग वहां पे लीगल नहीं है।
लीगल नहीं है, पुलिस वाले वहीं खड़े हैं पर कुछ नहीं कर रहे वो, उनको भगा भी नहीं रहे वो। पुलिस वालों को भी पता, पुलिस ऐसा नहीं कि पुलिस वाले रिश्वत खा रहे हैं, इंडिया की तरह नहीं कि रिश्वत खा रहे हो, रिश्वत भी नहीं खा रहे, बस वो खड़े हैं, वो बस खड़े हैं कि कोई बंदा मरने की हालत में होगा ना, नाइन वन वन पे कॉल करेंगे तो पुलिस वाला बस एज ए फर्स्ट रिस्पॉन्डर पहुंचेगा वहाँ पे।
अच्छा।
तो ये चल रहा है वहाँ पे।
अरे भाई ये तो गलत ही और वो कौन सी स्टेट है भाई जहाँ पे एक अमाउंट तक की चोरी लीगल कर दी है कि भाई?
भाई वैसे तो मैं सही बताऊँ, इस ज़ॉम्बी वाले टाउन में गए थे ना, ये तो है फिलाडेल्फिया पेंसिल्वेनिया स्टेट में। तो यहाँ पे हम जैसे ही एक ड्रग स्टोर में, हमने अपनी गाड़ी भी ना उस स्ट्रीट से एक किलोमीटर दूर पार्क करी थी, क्योंकि हमारी वैन थी, तो वैन अलग से दिखती है, ट्रैवलर्स की वैन है, शीशा तोड़ के ले जाएंगे कुछ भी। वहाँ पे इंडिया में इतना वो नहीं है। तो वहाँ पे हम एक ड्रग स्टोर में घुसे भाई अंदर, वहाँ पे एक बंदा आया, चार पांच चीज़ें खाने की उठाई और हमारे सामने निकल गया बिना बिल दिए। वहाँ पे गार्ड खड़ा था, गार्ड उसकी फ़ोटो खींच रहा है। हमने उस गार्ड से ऐसे पूछा, यूएसए में क्या है ना, एक बंदा मतलब जैसे ये है रोड पे चल रहे हो आप, ऐसी बात करने लग जाओगे आप मेरे से, ऐसा नहीं है कि हाय हेलो करने, हाय how are you, आपका फ़ोन कौन सा है, कुछ भी बात करने। तो हमने उस गार्ड से बात करी, कहता भाई मैं कुछ नहीं कर सकता, ले गया बंदा चोरी करके, पूरे शेल्व्स खाली पड़े हैं वहाँ पे, सब कुछ खाली पड़ा है, फिर भी वो स्टोर ऑपरेट कर रहा है।
फोटो खींची उसकी और उसके पीछे भागा नहीं कुछ नहीं।
नहीं नहीं, गार्ड नहीं भागेगा वहाँ पे भाई, पीछे आपको गोली मार देगा वो ड्रगी, चाकू मार देगा, क्या कर लोगे आप, ठीक है।
तो फोटो खींच के क्या कर रहा है वो फोटो?
कुछ नहीं, वो अपने मालिक को दिखाएगा जो वहाँ पे स्टोर मैनेजर है, पुलिस में सबमिट करेगा कि ये बंदा चोरी करके ले गया। अब वो बंदा चोरी करके क्या करेगा, वो और ड्रगीज को देगा, वो सामान लो, नॉर्मल लोगों को बेचेंगे सस्ते में, उससे वो पैसे कमाएंगे और ड्रग लेके आएंगे।
अच्छा।
और वहाँ पे जो घरों की कीमत, घर देखोगे ना, सारी घरों पे जालियां लगी हुई हैं भाई, लोहे की, बिल्कुल पैक घर, मतलब आप घुस ही नहीं सकते उस घर के अंदर। और वहाँ पे सारे घरों के प्राइस इतने कम हो चुके हैं क्योंकि सारे ड्रगीज रहते हैं वहाँ पे, सारे ड्रग डीलर्स।
तो मोटिव यही है ना कि ड्रग लेना एंड में जाके बेच के सामान बेच के कुछ भी।
आदत लग गई ना उन लोगों को, उनकी भी गलती नहीं है। यूएसए में कल्चर ही ऐसा है कि भाई वहाँ पे सेव नहीं करते लोग पैसे, जितने पैसे आए उसको उड़ा दो, घूमने में उड़ा दो। वो सोचेगा थोड़ा पैसा है एक बार ट्राई तो करके देखते हैं, बस वो ट्राई से।
चलो ये तो अच्छी बात है, लोग अपनी लाइफस्टाइल पर उड़ा रहे हैं, लेकिन ये ये ड्रग से एडिक्ट हो जाना ये चीज़ है थोड़ा।
हाँ तो उसका तो अब कुछ भी नहीं कर सकते। और जो भाई कह रहा है जो लीगल कर दी थी चोरी, वो थी कैलिफोर्निया में। तो यूएस ने कैलिफोर्निया में क्या हुआ, जेल फुल होने लग गई, तो जज ने एक वो प्रावधान पास कर दिया कि साढ़े नौ सौ डॉलर तक की चोरी लीगल है। मतलब ऐसा नहीं है कि आप लीगल चोरी कर रहे हो, ऐसा है मान लो कि आपने चोरी कर ली, एक स्टोर में गए वॉलमार्ट में, आपने दो सौ डॉलर की चीज़ें चोरी करके भागे, गार्ड वार्ड आपको वहाँ नहीं रोकते भाई, गार्डों का बस काम है खड़े होना, वो आपको नहीं रोकते, आप चले गए, आपके ऊपर पुलिस कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं करेगी, पहली बात तो ठीक है। अगर मान लो पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन कर भी दी तो जज आपको ऐसे ही छोड़ देगा।
तो इस स्टोर में या पिक पॉकेट भी है कि भाई किसी किसी को चोरी भी कर सकते हो, बटवा वटवा चुरा सकते हो।
नहीं वो तो भाई हाँ, तो ऐसा होता है यूएसए में कि भाई आपकी गाड़ी ना, ऐसे भी किस्से आए हैं, मैंने खुद देखा अपने सामने कि गाड़ी खड़ी है पेट्रोल पंप पे, हम पीछे पेट्रोल डलवा रहे थे, एक बंदा आया, गाड़ी साइड में लगाई, अच्छा खासा गाड़ी में आया, उसकी भी पंद्रह बीस हज़ार डॉलर की गाड़ी होगी, साथ वाली गाड़ी का शीशा तोड़ा, चीज़ें निकाली, चला गया।
अच्छा।
सामने सामने वो बंदा भी वहीं खड़ा है, चिल्ला रहा है, उस पर क्या कर लेगा भाई वो, कुछ नहीं होता। तो यूएस के हर राज्य में ये है।
और अपना थोड़ा उसका बताओ एलए का वेगस का बताओ कैसा रहा आपका?
तो चलो पहले एलए का बता देता हूँ। एलए में था भाई, जैसे मान लो आपका ये स्टूडियो है, ठीक है, मान लो आपका स्टूडियो बिल्कुल प्राइम लोकेशन पे डाउनटाउन में है, बिल्कुल एलए में, आप पाँच छः लाख रुपए रेंट दे रहे हो इसका महीने का, ठीक है, और नीचे रह रहे हैं टेंट में लोग, जो फुटपाथ है ना उसमें लाइन से टेंट लगे हुए हैं, उसी में बंदा रहता है, उसी में उसकी टॉयलेट करता है, वो उसी में मूतता है, उसी में ड्रग्स लेता है, उसी में ड्रग डीलिंग करता है, उसी में सोता है। और आप सोचो डाउनटाउन में रह रहे हो, मैंने इस चीज़ पे वीडियो बनाई है, पूरे लाइन से टेंट लगे हुए हैं पूरे के पूरे एलए में। देखो सोचो एलए हॉलीवुड कहते हैं भाई, और ये चल रहा है वहाँ डाउनटाउन में।
बताओ हाँ।
देखो साइड में हो एरिया समझ में आता है, पर डाउनटाउन में कैसे?
हम्म।
तो अब वेगस का बताऊँ?
हाँ वेगस का बताओ भाई थोड़ा उसका बताओ आप कहते कसीनो पसंद है आपको खेलना।
वो वेगस के कसीनो।
हाँ कसीनो में तो ये है यार, थोड़ा लिमिट में खेलो तो सही है, वरना वहाँ पे बर्बाद होते। तो मेरे सामने सामने लोग, मतलब वेगस में जाते हो ना तो ऐसा लगता है बहुत छोटे हो, आपकी कोई औकात नहीं है वेगस के सामने, ऐसा लगता है। मैं पहली बार लैंड हुआ, तीन दिन तक तो मैं इसी भुलावे में था भाई कि ना मैं तो यार कुछ भी नहीं हूँ इस दुनिया में, मैं तो बच्चा हूँ, और यार यहाँ पे लोग हज़ार हज़ार डॉलर ऐसे ही लगा रहे हैं। मेरे को बड़ा डिप्रेसिंग फील हुआ था जब मैं लैंड हुआ। फिर पाँच छः दिन बाद देखा कुछ नहीं है यार, यहाँ पे बसों में गांजा फूक रहे हैं लोग, बसों में गांजे की बदबू आती रहेगी।
हम्म।
यूएसए में आप किसी भी शहर में जाओगे ना, अभी गए नहीं हो ना, किसी भी शहर में जाओगे ना, आप जैसे ही बाहर निकलोगे बस से या फिर गाड़ी में चल रहे हो, आपको गांजे की स्मेल आएगी।
वैसे गांजा लीगल है पीना लेकिन घरों में।
हाँ, घरों के अंदर आप पी सकते हो भाई, पब्लिकली आप दारू भी नहीं पी सकते अमेरिका में।
पब्लिकली लीगल
यूरोप में कहते हैं कि आप बियर वियर पीते हुए चल सकते हो, यूएस में इलीगल है वो, गाड़ी में भी नहीं पी सकते आप।
और आप जब कसीनो जाते हो भाई, हमने तो ज़्यादा पता नहीं है कसीनो के बारे में, कार्ड गेम्स के बारे में हम, बट ऐसा होता है कि कसीनो में जब तक आप जी हारते नहीं वो आपको निकलने नहीं देते, वो आपको और ट्रिक करते रहते हैं कि खेलो खेलो, ड्रिंक्स लाते रहते हैं और नशा कराते रहते हैं कि आप और जुआ खेलो, ऐसा होता है?
भाई कसिनो में ड्रिंक्स अनलिमिटेड फ्री हैं, कहीं पे भी जाओ आप, बस आपको वेटरेस को टिप देना ही पड़ेगा, ठीक है। तो एक डॉलर दो डॉलर देते रहो फ्री, कितनी भी ड्रिंक पीते रहो, पूरे दिन बैठे रहो वहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं। उनको तो आपको नशे में करके पैसे निकलवाने हैं आपके, पर ऐसा नहीं है कि आपको मतलब वो आपसे पैसे छीन लेंगे या जब तक हारोगे नहीं, वो ऐसा कुछ नहीं है। वो आपको आगे सिंपल कह देंगे, hey buddy you are banned from this casino, आप बाहर चले जाओ बस, ऐसा होता है।
अच्छा।
और मतलब ऐसा फेयर रहते हैं वो या ट्रिक चीटिंग वीटिंग करते हैं कि कसीनो ही जीतेगा या कस्टमर भी जीतता है?
नहीं मैं जीता हूँ ना, मैं एक रात में हज़ार डॉलर जीता हूँ सौ डॉलर से, और एक कसिनो में मैं छः सौ डॉलर और जीता था। पर फिर मैं धीरे धीरे मैंने ना यूएस में कम से कम पच्चीस से तीस कसिनो में खेला है, तो फिर धीरे धीरे इक्वल हो गया वो।
हाँ।
नो प्रॉफिट नो लॉस,
यही सुना है मैंने हर इंडियन के मुँह से यार मैं इक्वल करके तो निकल जाता हूँ।
<laughs> और थोड़ा नीचे होगा।
हाँ।
तब तक बैठे रहते।
तब तक बैठ रहता हूँ।
और वहाँ की पार्टी का बताओ यार काफी सुना है कि एलए की पार्टी बहुत बढ़िया होती है अगर आपने कोई अटेंड करी है तो।
एलए की पार्टी मैंने अटेंड नहीं करी, मैंने हेलोवीन में पार्टी करी थी वहाँ पे यूएस में।
अच्छा।
तो हेलोवीन एक त्यौहार है मतलब जिसमें लोग भूत भूत बन के घूमते हैं, मतलब अलग अलग कोई भी कॉस्ट्यूम।
हाँ।
तो इकतीस अक्टूबर को होता है हर साल, वो फिक्स है उसकी डेट। तो लोग घर के बाहर डेकोरेशन वगैरह करते हैं, पंपकिन वगैरह लगाते हैं।
तो मैं उस दिन वो बन के गया था जैक स्पैरो, वो जो पायरेट्स ऑफ द कैरेबियन का है।
अच्छा।
तो उस दिन भाई बढ़िया पार्टी थी, सब लोग अपने मतलब ना सब अपनी कॉस्ट्यूम पहन के आ रहे हैं। जो लड़कियां आ रही है वो कोई पुलिस ऑफिसर बन के आ रही है, कोई नर्स बन के आ रही है, मतलब ऐसे छोटे छोटे कपड़ों में आ रही है। तो उस दिन मैंने करी थी ऑस्टिन में, टेक्सास में पार्टी, जिसको कहते हैं best Halloween party in US, Austin Texas में।
अच्छा।
तो वहाँ पे पार्टी बड़ी गजब थी और सब लोग बहुत ही फ्रेंडली हैं भाई। जैसे इंडिया में ना यार जो अनजान है उससे आप इतनी लंबी बात नहीं करोगे। वहाँ पे यूएस में एक दिन मेरे साथ एक बंदा बैठा था बस में, वो मेरे से कहता ये कौन सा फ़ोन है? मैंने कहा आईफोन ट्वेल्व है। कहता यार मेरे पास आईफोन इलेवन है, मैं सोच रहा हूँ नया ले लूँ, कितने का लिया तूने, क्या ईएमआई मिल जाएगी? अनजान बंदा बात कर रहा है, यूएस में चलते चलते आपसे बात करने लग जाएंगे। तो ये बात बहुत अच्छी है। तो पार्टीज में इस चीज़ का बेनिफिट मिलता है कि आप किसी से भी जाके बात करोगे ना और वहाँ पे लड़की को आप कॉम्प्लीमेंट दोगे, hey you are looking so beautiful, you are looking so sexy, ऐसे बोलोगे, <laughs> वो उसको कॉम्प्लीमेंट ही लेगी, ऐसा नहीं लेगी कि मेरे को छेड़ रहा है या क्या कर रहा है, वो कहेगी थैंक यू सो मच.
तो स्ट्रेट अप आप ये बोल सकते हो, वो माइंड नहीं करेगी कि आपने सीधा ही जाके बोला। और फ्रेंडली होती है वो?
हाँ फ्रेंडली भी होती हैं बिल्कुल। मतलब यूएस का कल्चर मेरे को काफ़ी सही लगा, यूरोप से बेटर लगा मेरे को यूएस का कल्चर पार्टी वगैरह के मामले में, थोड़े ज़्यादा ओपन माइंडेड लोग हैं यूएस में।
भाई आप एक ऐसे देश भी गए हो जहाँ पर छः महीने, मतलब नॉर्वे के एक ऐसी सिटी में जहाँ छः महीने दिन और छः महीने रात रहती है, तो उस एक्सपीरियंस के बारे में ज़रा बताओ।
हाँ
जब आप वहाँ गए तो क्या था, दिन था या रात थी, और आपकी बॉडी कैसे रिस्पॉन्ड कर रही थी उसको?
भाई मैं देखने गया था नॉर्दर्न लाइट्स, वो जो ग्रीन कलर की लाइट्स होती हैं, वो बताता हूँ आपको भी।
भाई कैसा रहा वो एक्सपीरियंस?
तो नॉर्दर्न लाइट देखने गया मैं, गया वो दिखती है नॉर्थ में, सबसे जितना ज़्यादा नॉर्थ दिख जाते जाओगे उतनी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी आपकी दिखने की। तो मैं चला गया सबसे northern most settlement in the world. जैसे अपना जो दिल्ली होगा थर्टीन डिग्री नॉर्थ या बीस डिग्री नॉर्थ पे कुछ ऐसा है, मतलब जो इक्वेटर से, तो वो था सेवेंटी एट डिग्री नॉर्थ, मतलब बिल्कुल पोल पे पहुंच गया था मैं।
हम्म।
तो वहाँ पे जब मैं गया था, मैं गया था शायद जनवरी में, और जनवरी में होता है चौबीस घंटे पिच ब्लैक अंधेरा। मतलब पिच ब्लैक का मतलब आप सोच लो कि जैसे पाँच बजे थोड़ा सा दिन हो जाता है ना, वैसा भी नहीं, बिल्कुल ब्लैक, पिच ब्लैक। तो मैं जब लैंड हुआ सुबह ग्यारह बजे, रात हो रही है, तो मैं अपने हॉस्टल पहुंचा बारह बजे के करीब, फिर मैं थोड़ा सो गया, उठा, फिर रात हो रही है, तीन बजे मैं गया रेस्टोरेंट पे खाना खाने। <laughs> मैंने खोला मेन्यू, मैंने कहा ये चीज़ लेके आ जाओ। तो मैंने देखा डिनर मेन्यू है, मेरे दिमाग में चल रहा है मैं इतनी देर बाद उठाऊँ, डिनर हो चुका होगा। तो कहती सर अभी तो लंच टाइम ही है, हम ये सर्व नहीं कर सकते आपको, ये डिनर मेन्यू है। मैंने कहा सालो दोबारा आऊँगा अब मैं। <laughs> मतलब वहाँ पे पूरे टाइम रात, मैं जब घूमने जाता था तो मेरे को ऐसा लगता था कि भाई कि अभी घूमने निकलूँ या एक घंटे बाद, फिर मैं सोचता था अब एक घंटे बाद निकलते रात ही तो हो रही है, बर्फ़ गिरती रहेगी, पूरे टाइम रात रहेगी वहाँ पे।
और वहाँ के लोग कैसे हैं, फ्रेंडली हैं या फिर कैसे?
वहाँ के लोग भाई ऐसा है कि वहाँ पे शायद तीन या चार हज़ार लोग रहते हैं बस, और वो 120 नेशनैलिटीज़ से रहते हैं वहाँ पे लोग, क्योंकि वो वीज़ा फ्री है। वो स्वालबार्ड जो टापू है ना, वो किसी भी देश के अंडर नहीं है, हालांकि नॉर्वे ने कब्जा कर रखा है उस पर, पर आप जा सकते हो बिना वीज़ा के, आप ज़िंदगी भर रहो वहाँ पे, आपको कोई भी वर्क परमिट नहीं चाहिए, कोई कुछ नहीं चाहिए। तो वहाँ पे इतने सारे नेशनैलिटीज़ के लोग रहते हैं।
और चीज़ें महंगी हैं सस्ती हैं?
चीज़ें बहुत महंगी है भाई। वहाँ पे मैंने इंडियन खाना खाया था, मतलब रेस्टोरेंट इंडियन नहीं था, एक इंडियन डिश थी, तो मेरे को पड़ा था तीन हज़ार रुपये का, कुछ भी नहीं भाई, छोटा थोड़ा सा चावल और एक काटो कटोरी में दाल आई थी, तो तीन हज़ार रुपये पड़े थे।
अच्छा।
और वहाँ पे इंडियन लोग बसे हुए हैं कुछ या फिर
नहीं, मेरे हिसाब से बहुत कम होंगे, मेरे को कोई नहीं मिला।
हाँ।
मतलब वहाँ का कोई लोकल लोकल ऐसा नहीं है वहाँ पे सब बाहर से आके बस।
नहीं, लोकल सब बाहर से आ रखे हैं वहाँ पे। और वहाँ पे मतलब अभी आ, नहीं ये तो महीना गलत हो गया, जून जुलाई में जाओगे तो चौबीस घंटे दिन, रात ही नहीं होती वहाँ पे।
भाई यार बॉडी भी कैसे रिस्पॉन्ड करेगी यार सो रहे हैं रात को बारह बजे और हो रहा है दिन तो लगे ही ना रियलाइज़ ही ना हो।
ये रशिया वगैरह में भी होता है, पर रशिया में ऐसा होता है कि रात तीन बजे तक दिन रहेगा या रात तीन बजे तक रात रहेगी, मतलब जितना नॉर्थ में जाते जाओगे उतना। वहाँ पे चौबीस चौबीस घंटे का चलता है।
ये अलग ही सिस्टम है यार।
भाई सही में। और आप एक ऐसे देश में भी गए हो जहाँ पे अभी 1990 में लोग रह रहे हैं ना इंटरनेट है ना कुछ है उस देश के बारे में बताओ।
उन्नीस सौ नब्बे में रह रहे हैं भाई उस देश में लोग। मैं गया, एरिट्रिया है, एरिट्रिया है अफ्रीका में, इथोपिया के ऊपर एक देश है एरिट्रिया।
क्या नाम है उस कंट्री का? एरिट्रिया है।
1990 में जी रहे हैं वहाँ पे लोग। वहाँ पे भाई आपका सिम कार्ड बैन है, ठीक है। वहाँ पे आप सिम कार्ड ले सकते हो, उसमें मोबाइल डाटा नहीं चलेगा, आप इंटरनेशनल कॉल नहीं कर सकते। अब मैं मान लो अपने एयरटेल में या जियो में अपना डाटा डलवा के चला गया, वो नहीं चलेगा, मैं इंटरनेशनल कॉलिंग नहीं कर सकता उस देश से। मैं जैसे ही लैंड हुआ मेरा फ़ोन तो डब्बा बन गया, सिग्नल आने बंद। वहाँ पे वाईफाई बैन है।
फ़ोन कैसे हैं? वो नोकिया वाले यूज़ करते हैं वहाँ लोग या फिर एप्पल वगैरह चलता
नहीं नहीं, टच स्क्रीन, टच स्क्रीन है, एप्पल वगैरह तो नहीं देखा मैंने।
अच्छा।
तो वहाँ पे जैसे ही मैं उतरा, फ़ोन अपना बंद हो गया, वाईफाई है नहीं होटल में, वाईफाई बैन है। और जो वहाँ पे टीवी आते हैं, सिर्फ टीवी में दो चैनल आते हैं जो सरकार के हैं, ठीक है। तो भाई एक दिन तो मैं जाके सोया, मैंने कहा चार दिन टाइम पास करना है, कैसे करना है, मैं तो जाके सो गया भाई एक दिन। अगले दिन उठा, मैंने कहा यार अब मैंने सुना था कि यहाँ पे साइबर कैफ़े हैं, जैसे इंडिया में साइबर कैफ़े होते थे, तो मैंने कहा साइबर कैफ़े ढूंढते हैं। साइबर कैफ़े ढूंढा मैंने, मैंने कहा भाई मेरे को एक घंटे का नेट चलाना है, तो वो वाईफाई का पासवर्ड दे देंगे, उनके पास वाईफाई है, वाईफाई का पासवर्ड दे देंगे। मैंने वाईफाई ऑन किया, चलाना शुरू किया, मैंने कहा मैसेज आ रहे हैं मेरे व्हाट्सएप पे, मैं भेज रहा हूँ ना, एक मैसेज पाँच मिनट में सेंड होता है भाई। मतलब वहाँ पे स्पीड है पाँच के बी पर सेकेंड, दस के बी पर सेकेंड, पंद्रह के बी, एक
तो आप जहाँ वहाँ पे होटल वगैरह में रह रहे थे वहाँ भी वाईफाई नहीं था?
नहीं नहीं, सिर्फ साइबर कैफे लाइसेंस वाले, क्योंकि वो सब ट्रैक करते हैं ना मैं क्या चला रहा हूँ, क्योंकि वहाँ डिक्टेटरशिप है।
सिर्फ़ साइबर कैफे? अच्छा। अच्छा।
हाँ, तो वहाँ पे सब लोग ज़्यादातर आपको मिलेंगे साइकिल पे घूमते हुए, क्योंकि 1990 से अभी तक वहाँ पे एक भी गाड़ी इंपोर्ट नहीं हुई है, इंपोर्ट बैन है वहाँ पे। वहाँ पे जितने भी वहाँ पे ऐसे हैं गेमिंग पार्लर, जैसे यहाँ पे नहीं होते थे कि हम गेम खेल रहे हैं जाके साइबर कैफे में, तो उन्होंने P S five P S four मंगवा रखे हैं, पर अपने परिवार वालों से जो बाहर रहते हैं उनको पैसे दे दिए पाँच सौ डॉलर, भाई मेरा अगली बार आए पी एस फाइव ले आइयो। अब उस पी एस फाइव पे एक घंटा गेम खिलाते हैं, वो किराए पे देते हैं उसको।
ये बना रखी है सोर्स ऑफ इनकम।
हाँ, ये सोर्स ऑफ इनकम है उनकी।
वैसे कितनी कितना कमाते हैं वहाँ लोग आप बता रहे
भाई वहाँ पे महीने में चालीस पचास डॉलर
बस। अरे तेरी।
वो इस इस उसमें जी रहे हैं, क्योंकि यार देखो बात यह है कि उन्होंने कभी यूट्यूब देखा ही नहीं ना क्या होता है। उनके परिवारजन आके बताते हैं कि भाई ऐसा ऐसा यूट्यूब है, पर वो जा ही नहीं सकते बाहर, उनका पासपोर्ट नहीं बनाती सरकार, वो जाएंगे बाहर वापस ही नहीं आएंगे ना।
तो सरकार
अच्छा तो जैसे आप वहाँ के लोगों के साथ आपने इंटरेक्ट किया तो वो वहाँ पे खुश हैं इस चीज़ को लेके? जैसे ज़्यादा भी टेक्नोलॉजी होती है तो लोग परेशान हो जाते हैं और या तो ये होता है कि भाई हमें भी चाहिए टेक्नोलॉजी तो वहाँ के लोग कैसे हैं? बेसिकली वहाँ की थिंकिंग कैसी है कि ठीक है?
मेरे को तो खुश लगे लोग, क्योंकि यार वो ना उस चीज़ से अभी रूबरू हुए ही नहीं है, उस ज़माने में पहुँचे ही नहीं। अगर यार आपने कभी देखा ही ना हो टच स्क्रीन फ़ोन तो आपको पता ही नहीं होगा ना। 2005-7 तक हमको भी नहीं पता था, हमारे पापा को बड़ा पता था, तो वो भी तो खुश ही रहते थे। तो फिर वो लोग खुश हैं, पर जो बाहर चला जाता है वो आके बताता है, फिर तो पक्का चिढ़ते होंगे अपने यार दोस्तों से।
हाँ।
पॉपुलेशन भी कम होगी फिर उस कंट्री की।
पॉपुलेशन तो ठीक ठाक है, पता नहीं मेरे को कितनी है, पर
और महँगाई महँगाई है वहाँ पे?
महँगाई भाई वहाँ पे जितने भी कैफ़े बने हुए हैं, लाइन से जो कैफ़े होंगे, रेस्टोरेंट होंगे, चालीस पचास डॉलर सैलरी जैसे मैंने बताया, पर मैं पिज़्ज़ा खाने गया तो दस डॉलर का है। मैंने कहा नॉर्मल बंदा तो खा ही नहीं सकता। तो वो बंदे वो खा रहे हैं जो बंदा बाहर चला गया, बाहर की सिटीजनशिप ले ली, बाहर कमाई कर रहा है, उन लोगों के लिए कैफ़े खोल रखे हैं। नॉर्मल बंदा वहाँ नहीं जाता भाई कैफ़े में, एक पानी की बोतल वहाँ पे दो डॉलर की आती है, कैसे पी लेगा यार वो बंदा चालीस डॉलर कमाने वाला, वो नलके से ही पीता है।
ओ सही कह रहे हो भाई। और भाई वहाँ मतलब पहनावा वहनावा वो अप टू डेट लगा आपको आज के ज़माने का?
जीन्स वगैरह तो पहनते ही हैं। हाँ आज के ज़माने मतलब थोड़ा तो बाहर से हो गया अब लिंक, क्योंकि वो परिवारजन बाहर चले गए ना उनके, तो इस
कोई ना कोई जाता है आता है तो फ़ैशन भी।
उसको North Korea ऑफ वो कहते हैं अफ्रीका, इतनी स्ट्रिक्टनेस है वहाँ पे।
ओ। पहनावे से मैं हमारी जनता को बता दूँ कि आपके भाइयों ने करी है नई मर्च लॉन्च हुडीज है।
हाँ यार ये देखो पापा कंचा किसी को पहनना है तो वो ले सकता है।
मेरी टी शर्ट पे लिखा है प्रणाम मैं हिंदू हूँ।
और मेरी पे लिखा है ओरा तेरे।
तेले
और ये बैक डिज़ाइन के साथ है जो आपको वेबसाइट पे दिख जाएगा तो हमारा हमारी वेबसाइट है realhit store dot com description में लिंक है आप जाके चेकआउट कीजिए। बढ़िया बढ़िया चीज़ें आप खरीद सकते हैं मग्स टी शर्ट्स किसी को गिफ्ट करने के लिए कुछ या अपने लिए कुछ प्लीज़ जाके चेकआउट।
कैसी लगी भाई आपको?
भाई वो वाली नहीं है, डरे है जिम करे हैं,
वो भी है वो भी है जनता के लिए RealHit स्टोर से आप ले सकते हो।
वो सही है, सबसे बेस्ट डायलॉग तो वही है।
भाई नॉर्थ इंडिया में हो रही है ठंड तो नॉर्थ इंडियंस के लिए है ये हुडीज़ और भी काफ़ी डिज़ाइन है ये डिज़ाइन भी हुडी में मिल जाएगा।
हाँ।
अगर किसी को टी शर्ट लेनी है ऐसा कोई बैंगलोर से देख रहा है हमें मुंबई से देख रहा है तो वो टी शर्ट ले लें।
बिल्कुल सब डिज़ाइन सब कर और ये यूनिसेक्स है गाइस तो आप चेकआउट कर सकते हैं। मूविंग ऑन भाई जापान की थोड़ी बात करते हैं यार जापान आपकी पर्सनल फेवरेट कंट्री है और वहाँ पे मतलब आप बता रहे थे अलग एक दुनिया है तो उस दुनिया के बारे में हमें कुछ बताओ भाई।
जापान एक दुनिया है भाई, वो ना अपने एनिमी वर्ल्ड में जी रहे हैं।
एनिमी वर्ल्ड एनीमे एनीमे
मैंने एनिमी को ना गलती से अपनी वीडियो में कार्टून कह दिया था, तो वो इतनी गालियाँ पड़ी थी भाई, मेरे को नहीं पता था अलग अलग, हमारे लिए तो कार्टून है।
भाई वैसे तो कार्टून ही है वो।
पर एनीमे लवर्स भाई अलग होते हैं वो।
तो वहाँ सारे ही एनिमे लवर हैं कि भाई उस हिसाब से ही जीना है।
बहुत ज़्यादा एनिमे लवर है भाई, बहुत ही ज़्यादा। तो जापान की कहानियाँ भाई मैं आपको बताता हूँ, मतलब वियर्ड वियर्ड चीज़ें बता देता हूँ, नॉर्मल तो मतलब जाओगे तब पता चलेगा। तो जो वियर्ड वियर्ड कहानियों में से एक है, वहाँ पे जैसे ना पहले ज़माने में कॉमिक बुक स्टोर्स होते थे, तो जाते थे लोग वहाँ पे कॉमिक बुक पढ़ते थे, अपना कॉमिक बुक सेलेक्ट कर लेते थे, अपने कमरे में जाते थे, वहाँ पे ऊपर कमरे रेंट पे मिल जाते हैं और उस कमरे में एक घंटा कॉमिक बुक पढ़ ली, दो घंटा कॉमिक बुक पढ़ ली। तो जैसे जैसे मॉडर्न आता गया, मॉडर्न ज़माना आता गया, तो वहाँ पे सीडीज़ मिलने लग गई, कॉमिक बुक की सीडीज़ मिलने लग गई, ये मिलने लग गया। और मॉडर्न ज़माना हुआ तो वहाँ पे मतलब वल्गर मूवीज़ मिलने लग गई, पूरे का पूरा डीवीडी कैफ़े उस हिसाब से बन गया कि आपको सारी अडल्ट फिल्म्स मिलेंगी। उस कैफ़े के आप अंदर जाओ, मेरा दोस्त मेरे को लेके गया था, उस कैफ़े के अंदर जाओ, आप अपनी डीवीडीज़ चूज़ कर लो, एक टोकरी आपको दे देंगे, आप डीवीडीज़ जो भी आपको, मतलब नॉर्मल कैफ़े भी हैं, अडल्ट वाले की बात करो क्योंकि वो अलग है, तो उसमें आप डाल लो अपनी पाँच छः डीवीडीज़, तो आपको पूछेगा आपको कितने घंटे रूम लेना है, तो आप कहोगे एक घंटा लेना है, तो ज़्यादा महंगा नहीं है, पाँच सौ छः सौ रुपये का है बस। तो आपके ना जैसे बिलिंग काउंटर पे जाओगे ना आप उस बंदे की शक्ल देख सकते ना वो आपकी देख सकता, क्योंकि भाई प्राइवेसी बहुत मेंटेन करता है जापान। जापान का आप आईफोन लेते हो, उसमें फ़ोटो क्लिक करते हो साइलेंट नहीं होता, जैसे हम साइलेंट करके फ़ोटो खींच लेते हैं ना आईफोन से, जापान में साइलेंट नहीं होएगा आईफोन कभी भी,
हाँ हाँ हाँ। अच्छा।
फ़ोटो की आवाज़ आएगी आएगी।
आएगी आएगी खचक करके जो आती,
ताकि कोई रैंडम किसी स्ट्रेंजर ही क्लिक ना कर ले।
क्योंकि वो ऐसा था कि ना लोग क्या करते थे, चलती हुई मेट्रो में जापानीज लड़कियों की जो स्कर्ट होती है उसके नीचे फ़ोन करके ऐसे फ़ोटो खींच लेते थे, तो
अरे तेरी।
ये सब चल रहा है?
उसका हाँ, तो इसलिए उन्होंने कहा भाई आवाज़ आएगी ताकि पता चल जाए अगले बंदे की फ़ोटो खींची है कहीं पे। तो भाई वहाँ पे आपने सीडीज़ वगैरह चूज़ कर ली, आप ऊपर कमरे में जाओ, एक डीवीडी प्लेयर होगा, अपनी सीडी चलाओ और वहाँ पे जो करना है करो।
जो करना है करो कुछ भी। मतलब वहाँ पे मतलब लड़कियाँ भी होती हैं।
नहीं मास्टरबेट कर सकते हो आप।
लड़कियाँ नहीं होती, अपना काम खुद ही करना पड़ता है।
ये तो अलग ही किस्सा है भाई।
भाई वहाँ के लोग तन्हाई क्यों है इतनी? वहाँ लोग शादी वादी भी नहीं
वो इसीलिए ही चल रहे हैं वो कैफ़े, क्योंकि लोग खुद को एंटरटेन कर रहे हैं और तन्हा लोग वहाँ पे इसलिए हैं भाई कि ना लड़कियाँ भाव नहीं दे रही, लड़कियाँ बच्चे नहीं करना चाहती, लड़कियाँ शादी नहीं करना चाहती।
क्यों ऐसा क्यों है भाई?
पता नहीं यार उनका कल्चर ऐसे बनता जा रहा है अब धीरे धीरे भाई हर जगह ही हो रहा है। इंडिया में पहले बीस की शादी हो जाती थी, आज पच्चीस में भी लड़का कहता है नहीं भाई अभी नहीं करनी, अभी तीस में कहेगा थोड़े दिनों में।
पर इतना भी नहीं है ना कि भाई कि शादी ही नहीं हो रही हो तो रही है फिर भी मतलब बात हाँ।
डिले हो रहा है ना धीरे धीरे, क्या पता हमारा भी देश जापान जैसा बन जाए। तो इसलिए वहाँ पे लोग ऐसे कर रहे हैं कि अपना एंटरटेनमेंट करने के लिए वो सब कैफ़ेज़ में जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे ना गर्लफ्रेंड भी रेंट पे मिलती है जापान में।
अच्छा।
आप एक गर्लफ्रेंड रेंट पे ले सकते हो, साइट्स हैं बाकायदा, साइट्स हैं, लड़की चूज़ करो, जो जो आपको सर्विसेज चाहिए उस हिसाब से करो। सर्विसेज इन द सेंस आपके साथ कैफ़े में जाएगी। जैसे लोग क्या होते हैं ना वहाँ पे जापानीज जो बिजनेसमैन वगैरह होते हैं, अपनी मीटिंग में जाएंगे तो लड़की साथ ले जाते हैं, ऐसे कि दिखाने के लिए बस कि अग-, अगले वाले को दिखाने के लिए, किसी को दिखाना कि ये मेरी गर्लफ्रेंड है, तो बंदा क्या करेगा, गर्लफ्रेंड रेंट पे ले लेगा।
उस लड़की को घुमाएगा एक दिन, जो मतलब जितना वो पे करेगा उस।
और क्या दाम है भाई, कितने में लड़की ऐसे रेंट पे मिल जाती है गर्लफ्रेंड?
यार वहाँ पे शायद तीस से चालीस हज़ार येन से शुरू हो जाता है, मतलब बीस तीस हज़ार इंडियन रुपीज़ से आपके साथ एक दिन के लिए रहेगी। वो डिपेंड करता है आप क्या उससे डिमांड करते हो कि मेरे साथ ये करेगी तू, मेरे साथ रेस्टोरेंट में जाएगी, खाना खाएगी, रात तक रहेगी, दिन में रहेगी, कितने दिनों के लिए।
तो वहाँ पे आप नॉर्मल किसी से ऐसे बात नहीं कर सकते वहाँ।
भाई मेरे को तो नहीं लगता आपको कोई भाव देगा वहाँ पे जापान में, बहुत ही मुश्किल है। आपको पहले तो लैंग्वेज आनी चाहिए उनकी, क्योंकि मेरा एक दोस्त आठ साल से रह रहा है तो उसने बता दिया मेरे को कि यहाँ पे ना लोग, आप इंग्लिश में बात करोगे ना आपको अलग कर देंगे, क्लब्स में एंट्री नहीं है आपकी वहाँ पे। आप कहीं पे भी जाओगे ना, अगर आपको जैपनीज़ नहीं आती तो मतलब थोड़ी वैसी निगाह से देखते हैं कि ये तो जैपनीज़ नहीं है, मतलब वही समझते हैं कि आप एलियन हो एक तरह से। पर लोग बहुत प्यारे हैं, आपसे कोई बदतमीज़ी नहीं करेगा, पर मतलब वो अपने कल्चर को प्रिजर्व करने के लिए ये जो जैपनीज़ नहीं बोलता हम उसको क्लब में भी एंट्री नहीं देंगे। परमवीर और मेरे को साउथ कोरिया में एंट्री नहीं दी थी क्लब में। हम जब साउथ कोरिया टूरिज्म के साथ घूमने गए थे, हम क्लब में गए, हमने अपना पासपोर्ट दिखाया, कहता नहीं नहीं एंट्री नहीं है, जाओ।
और
साउथ कोरिया में वो भी लोग ऐसे ही हैं, थोड़े मतलब एशिया साइड के, जापान और कोरिया साइड के ऐसे लोग हैं कि आप मतलब थोड़े डिस्क्रिमिनेट करते हैं।
और अगर वहाँ पे जापान में ही थोड़ी खाने की बात करें तो जैसे खाना तो उधर का अलग ही है, कीड़े मकोड़े पता नहीं क्या क्या खाते हैं वो, तो थोड़ा उसके बारे में बताओ कि और आप तो वेजिटेरियन हो, आप नॉन वेजिटेरियन हो?
नहीं, नॉन वेज खा लेता हूँ भाई, नहीं चल सकता काम बिना नॉन वेज खाए ट्रैवलिंग पे।
वहाँ तो चल ही नहीं सकता जापान में स्पेशली, तो कैसा होता है थोड़ा बताओ।
भाई वहाँ पे मार्केट लगती है पूरी सी फूड की, जिसमें ऑक्टोपस होता है, सबसे बड़ी मछली किसने पकड़ी उसको प्राइज़ मिलता है। मैंने छोटे वाला ऑक्टोपस खाया था इतना सा, भाई ऐसा गिलगिला सा लगता है ना बिल्कुल कि मतलब जैसे ऐसा लगता है कई तो ऑक्टोपस गले में चिपक जाते हैं और कई सफोकेट होकर भी मर जाते हैं बंदे।
शिट,
क्या है? तो वो खाते, वो जिंदा होते हैं, वो चिपक।
कई लोग जिंदा, कई ऑक्टोपस जिंदा होते हैं, कई मरे हुए होते हैं। तो मैंने पहले चेक कर लिया था साला मरा हुआ है ना।
तो वो क्या पकाते नहीं है उसको सही से, या फिर क्या कि कच्चा भी खा लेते हैं, ऐसा भी होता है?
नहीं यार, कई कईयों की जो फैंटेसी होती है एक तरह से, मतलब कईयों को पसंद होता है जिंदा चीज़ खानी। बिल्कुल, मतलब आपके सामने रखा होगा ऑक्टोपस, ऐसे निकालेंगे, हाँ वहीं फ्लोट कर रहा होगा।
वो मूव कर रहा होगा वो।
अरे तेरी,
क्रैब्स भी सारे वहीं, क्रैब्स तो बहुत नॉर्मल है वहाँ पे, क्रैब्स वहीं पे फ्लोट करेगा। अपना क्रैब चूज कर लो, हर क्रैब के ऊपर रेट लिखा होता है, ये इतने का क्रैब है, ये इतने का क्रैब है, चूज कर लो, निकालो।
और जिंदे ही खाओ उसको, जिंदे को।
जिंदा मतलब वो नहीं, जिन वो क्रैब क्या मार्केट क्रैब आप लेके चले जाओ अपने साथ। एक वहाँ पे होती है पफ फिश, पफ फिश होती है भाई, उसके लिए ना आपको स्पेशल लाइसेंस चाहिए उस फिश को बेचने के लिए, क्योंकि आप फिश को बेचोगे ना काट के, वो जहरीली मछली होती है, तो उस लाइसेंस वाले बंदे को ही पता है इस फिश को कहाँ पे काटना है ताकि इसका जहर निकल जाए। अगर आप ऐसी ला के पफ फिश खा लोगे आप मर जाओगे। वो नहीं होती, मैंने सुना शायद वो वाली होती है पफ फिश, उसको हाथ लगाओ तो फूल जाती है वो।
अच्छा, तो उसको खाई क्यों रहे लोग वैसे ही?
भाई सब खा रहे हैं वहाँ पे।
कैसी फेटिश है लोगों की भाई, क्या जिंदा चीज़ें खा रहे हैं, जहरीली चीज़ें खा रहे हैं, ऐसे तो लोग काफ़ी मरते होंगे फिर वहाँ पे तो।
भाई मेरे से तो बिल्कुल नहीं यार, उनको आदत हो गई।
वहाँ पे वेजिटेरियन नाम का वैसे फ़ूड है ही नहीं कुछ।
नहीं वेजिटेरियन मिल जाएगा, बहुत रेयर है भाई।
भाई थाईलैंड में देखा ना हमने, वो बिच्छू लेके डोल रही है और हमारे मुंह के आगे लगाया तोंती बात तोंती बात, हमें नहीं खानी, हाँ हमें नहीं लेना भैया, हमें तोंती
ऐसे ला रही है लॉलीपॉप जैसी। और एक तो मगरमच्छ घुमा रही थी, वहीं ग्रिल कर रही थी।
भाई उसकी स्किन पूरी निकाल निकाल रखी है ऊपरी स्किन और और जो भी जैसे पका पकाते हैं वो और उसी में से काट के देते हैं वो पता नहीं क्या अलग ही हिसाब है।
बट वहां पे ये अच्छा था कि फ्रूट्स मिल रहे हैं, फ्रूट्स थाईलैंड में, और स्प्रिंग रोल्स मिल जाते थे वेज में, फ्रेंच फ्राइज मिल जाते थे।
जापान में यार मुश्किल है बहुत मतलब मिलना आपको।
फ्रूट व्रूट नहीं खाते वो?
नूडल्स वगैरह कुछ भी नहीं है।
नूडल्स वगैरह खाएंगे उसमें थोड़ा सा बीफ डला होगा या चिकन डला होगा।
और मैंने सुना कैंडी के नाम पे बहुत बढ़िया बढ़िया चीजें मिलती हैं वहाँ पे कि जैसे कैंडीज वगैरह चॉकलेट्स वगैरह और जो चिंगम्स वगैरह होती हैं जो फास्ट फ़ूड टाइप होता है कि आप जो पैक्ड होता है बेसिकली वो बढ़िया होता है।
कैंडी के नाम पे मैं समझ इसका नहीं पता मेरे को बिल्कुल भी। जापानीज लोग क्या करते हैं, ऑफिस से निकलेंगे, सेवन इलेवन में जाएंगे, वहाँ पे रेडी टू ईट फूड पड़ा होता है, उसको गर्म करेंगे, वहीं पे माइक्रोवेव होता है, खा के अपना ऑफिस में वापस। इतना मतलब वो कर
फास्ट सीन है।
आप कह रहे थे मशीन है वहां के लोग हैं, इमोशनल
वहाँ के लोग मशीन है, उनके पास इमोशन नहीं है। वो अपने काम पे जाएंगे, सो जाएंगे, अगले दिन फिर रेडी होके काम पे जाएंगे। वहाँ पे ना जैसे आपका बॉस आपको कुछ समझा रहा है ना, आप कैसे कॉपी होनी चाहिए, जो वो बोल रहा है ना, कुछ भी बोल रहा है, चाहे आपको आता ही हो, आपको नाटक करना है लिखने का, बस ऐसे ही दिखाने के लिए, चाहे लिखो मत, दिखाने के लिए, नाटक करने के लिए लिखते रहो, लिखते रहो, लिखते रहो, तो आखिर उस बॉस को लगे हाँ भाई कंपनी की तरफ प्रति ये बिल्कुल वफादार बंदा है, ये काम कर रहा है, कुछ ना कुछ कर रहा है। आपका वहाँ काम खत्म हो गया भाई, आपको दस ईमेल के रिप्लाई देना, आपका वहाँ काम खत्म हो गया मान ले भाई तेरा, ठीक है, तो आपको वहाँ पे झाड़ू उठा के झाड़ू मारनी है ऑफिस में, कुछ ना कुछ आपको करते रहना है।
ये तो फर्स्ट टाइम सुन रहा हूँ भाई मैं।
हाँ,
खाली नहीं बैठ सकते।
खाली खाली बैठने का मतलब पता है, वो आप बैठ सकते हो, खाली बैठो भाई आप, कोई दिक्कत नहीं है। खाली बैठने का मतलब है कि आप कंपनी की रिस्पेक्ट नहीं कर रहे, कंपनी के पैसे वेस्ट कर रहे हो। आप कुछ भी करो, झाड़ू मारो, दूसरे लोगों को जाके चाय पिला दो, दूसरे लोगों को जाके पानी पिला दो, पर कुछ भी करते रहो तो बॉस देखेगा ना यार ये बड़ा मेहनती बंदा है।
हाँ।
और बॉस जब तक नहीं गया ऑफिस से, बॉस आठ बजे तक बैठा है, आपका ऑफिस है छः बजे तक, अगर आप छः बजे उठ के चले गए तो तो आप बेवकूफ़ माने जाओगे कि आप बेवकूफ़ हो, छः बजे काम, सात बजे चले गए चलो ठीक है, पर बॉस से पहले आप जा रहे हो तो बेवकूफ़ हो।
अच्छा जी।
अगर आपका ऑफिस नौ बजे स्टार्ट होता है ना, तो साढ़े आठ अगर आप ऑफिस नहीं आए ना, तो मतलब आप मतलब कंपनी के प्रति वो लॉयल नहीं हो।
और ऐसा सीन भी है जैसे ये तो हो गया चलो बॉस को रिस्पेक्ट दे रहे हैं, जब वो जाएंगे तभी निकलेंगे।
हाँ,
ये भी है कि ओवर टाइम काम चलता है, देते हैं, जैसे इंडिया में होता है कि
ओवर टाइम नहीं देंगे आपको, नहीं देंगे।
और वहां पे मैंने सुना है कि एम्प्लॉयज़ की सहूलियत के लिए बेड वेड बना रखे हैं, जाके सो जाओ। और
हाँ, जापान में एक है कि अगर आपको मतलब आप सो रहे हो ना तो आपको कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा। हालांकि बॉस आपको उस नज़रों से देखेगा कि भाई ये काम नहीं कर रहा, पर सोना इज़ लीगल इन जापान, कि आप सो सकते हो कहाँ, क्योंकि बंदा उसको उसके हिसाब से कि आप थक गए हो तो आप रेस्ट कर रहे हो, पर आपको बॉस देखो गंदी नज़र से देखेगा फिर आप
टॉक्सिक रिलेशनशिप है एक तरीके से।
बॉस की चाटो, वहाँ पे कुछ ज़्यादा ही चाटनी वाटनी।
चाटम चटाई है।
वहाँ पे लोग बहुत अमीर हैं, ऐसा है क्या?
जापान में अच्छी खासी सैलरी है भाई, वहाँ के लोग वेल डू हैं, काफ़ी अच्छी।
आमतौर पे एक इंजीनियर कितने कमाता होगा आपके हिसाब से?
यार एक इंजीनियर जापान में तीन साढ़े तीन लाख महीने के तो कमाता होगा। मेरा एक दोस्त गेम डेवलप,
भाई ये साल की लगती है यहाँ पे इंडिया में तो कुछ कुछ लोगों की।
तो वहाँ पे काम भी उसी हिसाब से बहुत रगड़ के करवाते हैं। जापान में भाई इतना है कि आपके पास टाइम नहीं है ना, आप छाता घर पे भूल आए, छोड़ो छाता तो बहुत बड़ी चीज़ होगी, टाई भूल आए आप, टाई भी वेंडिंग मशीन में से निकलती है भाई वहाँ पे।
अच्छा।
जाओ वेंडिंग मशीन में टाई होगी भाई।
और क्या क्या निकलता है वेंडिंग मशीन?
<laughs> और सबसे वियर्ड चीज़ जो मैंने आज तक देखी है कि भाई वहाँ पे लड़कियों के अंडरगारमेंट्स निकलते हैं वेंडिंग मशीन में से, यूज्ड लोग लेते हैं, वही तनहा लोग वो अंडरगारमेंट्स लेके पता नहीं क्या फीलिंग लेते हैं, वो वेंडिंग मशीन में से निकलते हैं।
क्या बात कर रहे हो?
अडल्ट वेंडिंग मशीन्स होती हैं, वो एटीन प्लस होना चाहिए, आपको कार्ड दिखाना पड़ेगा वो लेने के लिए। और लोगों के नंबर निकलते हैं, फ़ोन नंबर, लड़की का ऊपर चेहरा होगा या लड़कों का होगा चेहरा, और उसमें फ़ोन नंबर उस बॉल के अंदर होगा, एक बॉल निकलेगी उसके अंदर फ़ोन नंबर होगा, आप उसमें फ़ोन कर सकते हो। अगर उसका मन हुआ बात करेगा, नहीं हुआ नहीं करेगा। तो ये भी एक वेंडिंग मशीन है वहाँ पे, लोगों के फ़ोन नंबर।
और तेरी।
तो ये अंडर गारमेंट्स क्यों निकल रहे हैं वहाँ पे? क्या करते क्या हैं
भाई उनकी फैंटेसीज हैं लोगों की,
सूंघ रहे हैं उसे पकड़ के क्या?
कर रहे होंगे उनका जो जो मन कर रहा है।
बताओ कच्छी सूंघने का कैसा ट्रेंड है भाई ये।
जिसने भाई गर्लफ्रेंड नहीं बनाई पच्चीस साल तक,
तो कच्ची कोई सूखे सूंघेगा गर्लफ्रेंड नहीं।
हाँ वो भी बिना धुई कच्छी। बिना धुई।
धो देगा तो फिर तो सर्फ ही सूंघ लेगा ना
भाई यार ये क्या कहाँ पे जा रहे हैं लोग?
भाई। क्या बताऊं, मेरे को लग रहा है धीरे धीरे हर जगह होने वाला ही है, क्योंकि लोग शादी नहीं करे। अभी इटली में खबर आई कि तीन महीने में पूरे देश में एक भी बच्चा पैदा नहीं हुआ है।
बताओ।
पूरे देश में यार, छः करोड़ की पॉपुलेशन,
बड़ी बात है ये।
बहुत बड़ी बात है।
ऐसा कैसे कंट्रोल कर रहे हैं भाई अपने आप को वो लोग?
शादी नहीं कर रहे ना वहाँ पे लोग। यूएस में पता है क्या बोलता है एक पचास साल का बूढ़ा कि अभी तो मैं जवान हूँ, अभी तो मेरी शादी करने की उम्र हुई है।
अच्छा।
वहाँ पे चल रहा है
भाई बड़ा अजीब है यार। भाई North Korea का एक्सपीरियंस बताओ, आप North Korea गए हो, वहाँ के बारे में बहुत सुना है, आपका आंखों देखा कुछ बताओ, क्या डिप्रेसिंग कंट्री है, अच्छी कंट्री है, लोकल से अगर बात हुई है, वहाँ पे आप क्या कर सकते हो क्या नहीं कर सकते हो?
भाई। North Korea कैसे है कि आप घोड़े की तरह जाते हो, दोनों तरफ वो लगे हुए हैं आपके, और जो आपका गाइड दिखा रहा है आपको वही देखना है। मैं 2019 में गया था, तब मेरी पंद्रह बीस ही कंट्री हुई थी, और मेरे पता नहीं क्या दिमाग में आया, बचपना था या क्या था, मैं North Korea चला गया। पेरेंट्स से बड़ा लड़ाई झगड़ा हुआ कि किम जोंग उन है वहाँ पे, भाई तेरे को तो मतलब नहीं जाना चाहिए, क्यों जा रहा है। किसी को भी कहोगे सब जानते हैं आजकल किम जोंग उन को कौन है ये। तो भाई वहाँ पे जब मैं चाइना से North Korea में बाय ट्रेन गया था, जब मैंने वो बॉर्डर क्रॉस कर लिया ना, मैंने कहा भाई अब पाँच दिन तक कोई कुछ नहीं कर सकता मेरा, इन्होंने अगर यहाँ धर लिया, अमेरिका के भी नहीं सुनता ये तो बंदा। तो भाई वहाँ पे ऐसा है कि उस बंदे ने हमको कहा था, जो हमारा टूर गाइड था, कि ये आपका होटल है, होटल हमारा एक आइलैंड पे है, दोनों तरफ शहर है, होटल आइलैंड पे है, कि आप होटल के जो ये ये मेन डोर है इससे बाहर मत निकलना, बस सब कुछ होटल के अंदर है, बॉलिंग एली, स्विमिंग पूल, ये वो, बाहर तभी निकलना है जब हम तेरे को लेके जाएंगे।
अच्छा।
होटल फुल लग्जरी था।
हाँ होटल ठीक था, अच्छा था होटल, मतलब टूरिस्ट के लिए बना है ना, हम तो अच्छा खासा प्राइस पे करके जा रहे हैं। मतलब पाँच दिनों का कुछ मैंने अस्सी हज़ार एक लाख रुपए दिया था पाँच दिनों के टूर का।
तो उन्होंने कहा था निकलना बाहर तभी जब हम लेके जाएंगे। एक दिन मैंने क्या करा भाई कि वहाँ पे मैंने छुट्टी ले ली कि आज के टूर में ज्वाइन नहीं करूँगा। तो एक गाइड उन्होंने मेरे लिए स्पेशल होटल में बिठा के गए कि इस पे नज़र रख,
कि ये कहीं निकल ना जाए या अलग
हाँ निकल ना जाए कहीं पे, इतनी स्ट्रिक्टनेस है वहाँ पे।
और बाय चांस ऐसा कभी हुआ है कि किसी का किस्सा कुछ कि कोई निकल गया हो तो क्या होता है?
वो हुआ था, सब बहुत फेमस है, ऑटो वार्मबियर करके एक बंदा है, यूएस का बंदा है, उसके ऊपर वो एयरपोर्ट पे बैठा था रिटर्न फ्लाइट के लिए अपनी, बंदे आए उसको लेके चले गए। उस पर इल्ज़ाम क्या लगा, उसने उसी होटल से जहाँ मैं रुका था उसी होटल से पेंटिंग चुराई है। अब पेंटिंग चुराई तो भाई उसको जेल में डाल दिया, कड़ा कारावास मिला, पूरे all over the world news चली। उसको मरी हुई हालत में वापस अमेरिका भेजा, अमेरिका आके वो मर गया, मतलब कोमा की स्टेट में वापस भेजा, उसको ऐसा टॉर्चर किया, कोमा की स्टेट में वापस भेजा। उसको कहते हैं मतलब कि बंदा कोई रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है, बस जिंदा है, चल रही है उसकी सांसें, पर वो जिंदा नहीं है, और वो थोड़े दिनों बाद मर गया अमेरिका आके।
अरे बाप रे।
तो ऐसी हालत करके भेजा। तो, तो ये मैंने किस्सा ना मतलब जाने से एक दो दिन पहले पढ़ लिया तो मेरी फट गई भाई। मैंने कहा कुछ नहीं करना भाई, मैं रूम में बैठा रहूँगा, कोई दिक्कत नहीं है।
साबुन तक नहीं चुराऊंगा, पेंटिंग की दूर की बात है।
तो भाई वहाँ क्या आता है, टीवी वीवी पे और इंटरनेट अवेलेबल है वहाँ पे?
अरे नहीं भाई, वहाँ पे फ़ोन भी मतलब जो मेरे होटल के रिसेप्शन से होता था, इंडिया का दो डॉलर पर मिनट की कॉलिंग थी। तो मैंने एक बार बस पापा को फ़ोन किया था कि मैं ठीक हूँ बस, और कुछ नहीं बोला था मैंने, बस ठीक है, क्योंकि अगला घर वाले भाई कुछ भी बोल दे किम जोंग उन किम जोंग उन, तो मैंने कहा भाई कुछ मत बोलना आप लोग, बस मैं आप बता दूंगा कि आपकी बात हो गई मेरे से, बस ठीक है। और जो राजा है वहाँ का किम जोंग उन, जो डिक्टेटर है, उसने अपने पापा और दादा दोनों की बॉडी प्रिजर्व करके रख रखी है, ऐसी की ऐसी।
अच्छा जी।
वहाँ पे एक म्यूजियम है, उसी दिन मैंने छुट्टी ली थी, वो मेरे को देखने जाना चाहिए था, पर वहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग वगैरह अलाउड नहीं थी, तो मैं सोता ही रह गया। तो वहाँ पे उन्होंने प्रिजर्व करके रख रखी है, आप जाके देख सकते हो दोनों की बॉडी।
अच्छा।
जैसे ऐसा ऐसे कैसा मैं मरा हूँ तो ऐसे कैसा प्रिजर्व करके सबके डिस्प्ले के लिए रख रखी है कि कभी ना कभी ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप होएगी कि, कि इसको जिंदा कर दूंगा मैं अपने पापा दादा को।
कि रिवाइव कर सकें।
अच्छा जी।
और भाई वहाँ जब आप घूम रहे होते हो तो आप वीडियो वीडियो बना सकते हो, वहाँ क्या चल रहा है?
हाँ वहाँ पे ऐसा है भाई, जो वहाँ के अ, मतलब जो डिक्टेटर्स हैं उनका अगर स्टैचू है तो पूरा स्टैचू लेना है आपको, बीच में से नहीं काट सकते। अगर आपने काट दिया तो आप जेल है सीधी भाई। अगर न्यूज़पेपर में फ़ोटो छपी हुई है और आपने न्यूज़पेपर ऐसे फोल्ड कर दिया और उनकी फ़ोटो फोल्ड हो गई, जेल है सीधी, ठीक है। और अगर अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग की आपने फ़ोटो ले ली तो सीधी जेल है वहाँ पे, और जेल से कोई नहीं छुड़ा सकता भाई वहाँ पे, कितना ही डिप्लोमेटिक अप्रोच।
अच्छा। और वहाँ लोगों से बात कर सकते हो ऐसे?
हाँ लोग लोग करते हैं बात, पर वो कोरियन बोलते हैं, उनको इंग्लिश विंग्लिश तो पता ही नहीं ना। वहाँ के लोग मतलब हज़ारों में डॉलर में पैसे देते हैं एजेंट्स को कि चाइना और कोरिया के बीच में एक नदी है जो कि सर्दियों में जम जाती है, माइनस बीस पच्चीस में वो नदी जम गई, तो नदी क्रॉस कराने के North Korea वाले पैसे देते हैं चाइनीज़ एजेंट्स को कि हमको क्रॉस करा दो। और अगर एक बंदा क्रॉस कर गया ना और उनको पता चल गया तो पूरा परिवार लेबर कैंप में जाएगा। आप क्रॉस कर गए तो आपकी सारी पीढ़ी ऊपर से नीचे जितनी जिंदा होंगी सबको सजा मिलेगी, आप तो भाग गए।
अच्छा जी।
तो ये है वहाँ पे।
और और मतलब जैसे यहाँ इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर क्रॉसिंग और इंडिया बांग्लादेश वैसी वाली बॉर्डर क्रॉसिंग होती।
हाँ वैसी वाली बॉर्डर क्रॉस।
अरे बाप रे। और खाना वाना कैसा मिलता है, क्या मिलता है? वेजिटेरियन मतलब चिकन विकन या क्या मिलता है?
खाना यार कोरिया का ना बहुत अजीब है, जो मैं गया था, पता नहीं किमची किमची क्या खाते रहते हैं, मेरे को तो बड़ा अजीब लगा भाई खाना, मेरे को समझ में ही नहीं आया क्या खाना था वो। वो होते हैं मूली, मूली को लाल लाल कलर की खाते रहते हैं, वो उनकी फेवरेट डिश है किमची करके, और नूडल्स खाते रहते हैं, मतलब ज़्यादातर वहाँ पे वही मिलता है नॉन वेज। पर North Korea में क्या है कि भाई वहाँ के लोग ना ज़्यादातर आलू खाते हैं, आलू एक तो सस्ता है और वहाँ पे पॉपुलेशन इतनी है, पैसे हैं नहीं उनके पास, तो सबसे ज़्यादा आलू उगते हैं वहाँ पे। वो अफोर्ड नहीं कर सकते कि वो चिकन खा लें, वो आलू ही खाएंगे, क्योंकि आलू जल्दी उगता है, हैवी होता है, तो पेट भर जाता है उनका।
मतलब वो देश के हाल वैसे इकोनॉमिकली भी खराब है या क्या सीन है मतलब?
एक तो जो वहाँ पे लोग रह रहे हैं उनको बाहर ही नहीं पता कितना इकोनॉमी है, ठीक है। तो वहाँ पे जो लोग रह रहे थे 1960-70 पता नहीं कब एक फेमिन आया था और आधे से ज़्यादा पॉपुलेशन मर गई थी, क्योंकि किम जोंग उन के पास वही नहीं था खाना उन लोगों को खिलाने के लिए, जो वहाँ का डिक्टेटर था उस टाइम पे। मर गई पॉपुलेशन, कुछ नहीं कर सकती पॉपुलेशन। सबसे बड़ी मिलिट्री कहाँ पे है पूरी दुनिया में, वर्कफोर्स मिलिट्री की? North Korea. पाँच मिलियन, पाँच मिलियन है या पता नहीं कितना है, सबसे बड़ी मतलब जो लोग काम करते हैं मिलिट्री में North Korea में करते हैं, क्योंकि उनको बुलावा दे रखा है कि भाई कभी ना कभी दुनिया हमको डिस्ट्रॉय कर देगी। और हाँ, North Korea में ना सब लोग यहाँ पे बैच लगा के घूमते हैं किम जोंग उन का, और जो ज़्यादा ही पैट्रियट होगा, हर आम आदमी, हर आम आदमी
हर आम आदमी।
ये मैंडेटरी है,
जो नहीं, हाँ ये मैंडेटरी कह लो, अगर आपने नहीं लगा रखा है एक तरह से जुर्म है।
आप रिस्पेक्ट नहीं दे रहे उनको।
हाँ आप रिस्पेक्ट नहीं दे रहे, यहाँ पे लगा के घूमेगा या तो किम जोंग उन का या फिर उसके पापा का, दोनों एक साथ होंगे। घर में आपके फोटो होना किम जोंग उन के और उसके पापा की कंपलसरी है।
अच्छा।
और अगर आपका घर जल रहा है तो आपको पहले फोटो बचानी है, चाहे आपका बेटा जल जाए, चाहे कुत्ता जल जाए, कुछ जल जाए, पर आपको पहले फोटो बचानी है।
तो इस एक तरीके से ज़बरदस्ती फॉलो कराया जा रहा है।
उन, क्योंकि उन्होंने ऐसा पोर्ट्रे करा है कि हम लोग भगवान हैं, कि हमने इस देश को बनाया है, हमने तुमको बचाया है, क्योंकि कोरिया की वॉर थी, वो लंबी कहानी है काफ़ी, तो उन्होंने शुरू से ऐसा पोर्ट्रे करा कि ये भगवान लोग हैं, तो वहाँ के कई सारे लोग मानते भी हैं उनको भगवान,
अच्छा, फॉलो करते हैं अच्छे से।
फॉलो करते हैं पूरा।
और वहाँ पे फीमेल्स की बहुत हालत ख़राब है, मैंने सुना है उनको बहुत ऐसे मिसबिहेव किया जाता है, कुछ डोमिनेट किया जाता है।
भाई देखो बात यह कि मेरे को जो घुमाया ना उन लोगों ने, मेन कैपिटल सिटी घुमाई, गांव में लेके ही नहीं गए हमको, क्योंकि गांव में ले जाएंगे तो भाई रियलिटी दिख जाएगी। एक स्कूल है जो उन्होंने दिखाया हमको, एक मेट्रो स्टेशन है जो दिखाया, जो टूरिस्ट के लिए उन्होंने बनाए हैं ना, वही चीज़ हमको दिखाई गई।
मैंने एक मूवी देखी थी द इंटरव्यू करके, उसमें वो जाता है किम जोंग का इंटरव्यू लेने जाता है बेसिकली, जेम्स फ्रैंको है उसमें, तो वो भी ट्रैवल करता है उसमें, तो वो उन्होंने स्टोर्स बनाए तो होते हैं लेकिन सब नकली होते हैं बस दिखाने के लिए। तो आपको ऐसा कुछ फील हो कि बस दिखा रहे हैं पर ऐसा कुछ है नहीं?
एक सुपरमार्केट में लेके गए, कहते हैं आप डॉलर एक्सचेंज करा लो यहाँ पे लोकल करेंसी के लिए, तो आप यहाँ स्टोर में ख़रीदारी कर सकते हो। हर जगह डॉलर यूरो चलेंगे, पर आप स्टोर के लिए आपको लोकल करेंसी चाहिए। तो मैंने भाई बीस पच्चीस डॉलर एक्सचेंज कराए, भाई मैं खर्च नहीं कर पाया उनको। बीस पच्चीस डॉलर में खर्च नहीं कर पाया। बीस पच्चीस डॉलर खर्च करने के लिए ना आपको पूरा टेंपो मंगाना पड़ेगा और टेंपो में सामान लोड करोगे तब बीस डॉलर ख़त्म होएंगे, क्योंकि वहाँ पे चीज़ें इतनी सस्ती हैं।
अच्छा।
तो मेरे को लग रहा था वो स्टोर सिर्फ टूरिस्ट को ऐसे दिखाने के लिए बनाया है कि सस्ता कर रखा है, लोग जी रहे हैं, पर ऐसा है नहीं वहाँ पे।
भाई आप कह रहे हो गाइड आपको अच्छे एरिया मिलेगा ताकि अगर बुरे एरिया में रहे विलेज वगैरह में रहे तो रियलिटी बाहर ना आ जाए, तो वो क्या रियलिटी की बात कर रहे हो आपकी, वो बाहर ना दिख जाए मतलब क्या चीज़?
भाई वही रियलिटी, उनकी लिविंग स्टैंडर्ड्स। प्योंगयांग में जो रहता है ना, जो कैपिटल सिटी है, वो अमीर लोग हैं सारे, उनके डिप्लोमेटिक टच हैं। देश से बाहर जाना है तो आपको किम जोंग उन की परमिशन चाहिए होती है, ठीक है। गांव से अगर आपको शहर में आना है ना तो आपको परमिशन चाहिए होगी। वो गांव में मतलब ऐसी हालत हो गई यार, मैं क्या बताऊं कि कैसी हालत होगी वहाँ पे। लोग मतलब मर रहे होंगे, खाने के लिए चीज़ें नहीं होंगी। उनसे जो फसल उगाते हैं ना वो सारी हड़प लेते हैं और मेन सिटीज़ में डिस्ट्रीब्यूट होती है पहले फसल।
ओ।
वो सारी जो ज़मीन है वो गवर्नमेंट की ज़मीन है, आपकी कोई ज़मीन नहीं है वहाँ पे। आप जितना फसल उगा रहे हो गवर्नमेंट ले जाएगी आपसे बिना पूछे।
भाई ये तो अलग ही सीन है यार।
तो भाई रहना चाहोगे इसमें?
<laughs> भाई नहीं भाई।
किम जोंग उनको बुला के पूछना podcast में। <laughs>
<laughs> भाई वो तो फिर हो ही नहीं पाएगा।
वो तो जब ट्रैवल करता है तो उसको ट्रेन में ट्रैवल करता है, उसको फ्लाइंग से डर लगता है। वो रशिया की कैपिटल गया था मॉस्को, नौ दिन लगे थे, ट्रेन में गया था वो, अपनी पूरी की पूरी ट्रेन लेके गया है। जैसे यहाँ से अमेरिका का प्रेसिडेंट आता है तो अपना वो एयरफोर्स वन का प्लेन लेके आता है, चार पांच लिमोजीन लेके आता है, वो ट्रेन लेके जाता है पूरी बुलेट प्रूफ।
भाई ये तो अलग ही सीन है यार।
जलवा है ना अगले का।
<laughs> भाई इजराइल भी गए हो आप, वहां की बात करते हो थोड़ी, वहां क्या, वहां का कैसा रहा एक्सपीरियंस?
यार इसराइल मेरे को जो सबसे मतलब खतरनाक एक्सपीरियंस लगा वो मेरे को लगा दिल्ली एयरपोर्ट पे। इसराइल की एयरवेज है एल आल एयरवेज, उनकी एयरवेज का नाम है, जैसे एयर इंडिया है अपनी। तो एल आल एयरवेज जहाँ से भी उड़ती है, जिस भी एयरपोर्ट से एल आल एयरवेज उड़ के इसराइल जाती है, उस एयरपोर्ट पे इसराइल के सीक्रेट स्टाफ वाले खड़े होते हैं। और सबको, मेरे को पता नहीं था पहली बात ये, बाद में जाके पता चला मेरे को, वो खड़े हैं वहाँ पे। जैसे ही आप चेक इन काउंटर पे जाओगे ना, आप चेक इन काउंटर पे जा ही नहीं सकते, पहले आपको पासपोर्ट अपना उसको देना पड़ेगा, उस बंदे को, सारी चीज़ पूछेगा। जितने भी मुस्लिम देश आप गए हो वो सारों के नाम लेगा। जैसे मेरे पासपोर्ट पे पाँच छः देश थे उस टाइम पे, सबका नाम लिया, इस यहाँ क्यों गया, यहाँ क्यों गया, यहाँ क्यों गया, यहाँ क्यों गया। तो वो तब आपको बोर्डिंग करने देंगे जब वहाँ पे दिल्ली एयरपोर्ट पे क्लियर हो जाएगा कि मैं कुछ गलत काम नहीं करने जा रहा हूँ उनके प्लेन में। उनके जो प्लेन है एल आल एयरवेज़ के, उसमें काउंटर मेजर्स लगे हुए हैं। मतलब जैसे मिसाइल हमने छोड़ दी ना प्लेन पे, नॉर्मल पैसेंजर जेट पे छोड़ेगा क्या करेगा वो, उड़ जाएगा वो तो। पर उनके प्लेन में वो लगे हुए हैं पटाखे से जो निकलते हैं, जिसमें मिसाइल कंफ्यूज होकर उन पटाखों में लग जाती है और उनका प्लेन सेफ रहता है।
मिसाइल डॉज हो जाती है बेसिकली उससे।
हाँ, मिसाइल डॉज हो जाती है, जैसे मूवीज़ में देखा होगा, जैसे फाइटर वो करते हैं।
हाँ।
तो उनके प्लेन भी इतने हाई टेक है और उनके हर प्लेन में जितने भी पैसेंजर प्लेन है, एक इजरायली डिफेंस फोर्स का बंदा होता है।
अच्छा, और ये सब इसीलिए क्योंकि वो इतने सारे उनके जो मुस्लिम जो हैं उनके।
हाँ तो इसराइल का ऐसा है ना भाई कि चारों तरफ से जो देश घिरा हुआ है वो वो मुस्लिम देशों से घिरा हुआ है। प्लस जितने भी दुनिया के सारे मुस्लिम देश हैं सब लोग इसराइल को हेट करते हैं। वो चा वो रिकॉग्नाइज नहीं कर रहे ना कि इसराइल एग्जिस्ट भी करता है। पाकिस्तान के पासपोर्ट पे तो ये लिखा है this passport is not valid for Israel.
अच्छा।
ठीक है, तो अगर आप इसराइल जाते हो तो आप भी एक नया पासपोर्ट इंडियन गवर्नमेंट से ले सकते हो कि मेरे को इसराइल जाना है, मेरे को दूसरा पासपोर्ट दे दो, सेकेंडरी पासपोर्ट। तो इतने देश जब यार आपको इतने लोग हेट कर रहे हैं तो आपको सिक्योरिटी तो मेंटेन करनी पड़ेगी ना, आपको जान को खतरा है, तो इसलिए इसराइल कर रहा है वो।
वहाँ पे जाके भी आपको ऐसा लगा?
नहीं यार वहाँ पे, हाँ वहाँ पे जाके ऐसा था कि ना वहाँ पे हर बंदे को डिफेंस में सर्व करना पड़ेगा, क्योंकि उनको पता है जिस दिन सारे मुस्लिम देशों ने हम पे अटैक किया, ये मतलब कहने वाली बात है वैसे सबने अटैक किया तो पूरी जनता सारी ए के फोर्टी सेवन लेके खड़ी हो। वहाँ पे लड़कियाँ ना बस में, जैसे बीस पच्चीस साल की लड़कियाँ ए के फोर्टी सेवन बस में लेके चल रही हैं, मेरे साथ खड़ी हैं नॉर्मली बस में, नॉर्मल पब्लिक ट्रांसपोर्ट में ट्रैवल कर रही है, मेट्रो में ट्रैवल कर रही है, बस में ट्रैवल कर रही है।
अच्छा। तो तो पूरे टाइम डर में रहना हो गया बेसिकली कि डर में कभी भी मार सकता है कोई भी आपको तो भाई गन लेके घूमो।
नहीं नहीं वो नहीं है, मतलब वो तो ऐसा है कि अपने प्रैक्टिस पे भी जा रहे हैं तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट में मशीन गन लेके जा रही है वो, मतलब वहाँ सेफ है पूरा, इसराइल अंदर से पूरा सेफ है।
और वहाँ के लोग अच्छे हैं, बात बात करते हैं?
इंडिया का तो भाई बहुत रिस्पेक्ट है, मैं बताऊँ तो पूरी दुनिया में इंडिया की इतनी रिस्पेक्ट है ना, मेरे को नहीं लगता किसी देश की रिस्पेक्ट है जितनी इंडिया की है। हर देश में रिस्पेक्ट है इंडिया की। मेरे को जहाँ पे भी जहाँ पे भी मैं जाता हूँ और कहता हूँ इंडिया, भाई बंदा चौंक जाता है, रिस्पेक्ट देता है, नमस्ते बोलेगा। इंडिया की बहुत रिस्पेक्ट है पूरी दुनिया में।
हम्म।
इजरायली लोग तो वैसे भी कनेक्ट करते हैं इंडिया से।
हाँ इंडिया और इसराइल के तो रिलेशंस काफ़ी अच्छे हैं। मेरे को नहीं मिला भाई आज तक एक भी ऐसा देश जहाँ पे इंडियंस को हेट करते हो।
हाँ।
कहीं रेसिज्म कहीं आपने वैसे
मुस्लिम कंट्रीज में?
मुस्लिम कंट्रीज़ में हो जाता है कई बार कि जैसे एग्जांपल देता हूँ मैं कि जैसे हम ना उज़्बेकिस्तान में थे, हमने एक टैक्सी करी और ऊबर वगैरह सिस्टम नहीं था वहाँ पे, नॉर्मल बात करके करी। उसने वहाँ की करेंसी एक लाख बोली कि एक लाख की आपकी टैक्सी पड़ेगी यहाँ से यहाँ तक eight point two B point. तो भाई हमने कहा ठीक है। अब रास्ते में वो बंदा ना, हम तीन जने थे, एक मेरे साथ सरदार जी थे, एक दो दोस्त और थे मेरे, हम सारे हिंदू थे, पाजी सिख हो गए, वो बंदा मुस्लिम था। तो पूरे रास्ते हमसे वो क्या पूछता है कि आपका रिलीजन क्या है। तो बाजी ने कहा I am Punjabi, हमने कहा I am we are Hindu, ये वो। तो कहता नो मुस्लिम, तो इंडिया में तो मुस्लिम होते हैं, ऐसे बातें करने लग गया, मुस्लिम मुस्लिम ऐसे बोलने लग गया कि मुस्लिम बन जाओ, एक ही गॉड है ये वो, बोलने लग गया। मतलब सब लोग तो नहीं बोलते, उसके दिमाग में डिफेक्ट था, वो बोलने लग गया। तो उसने हमको जब स्टेशन पे उतारा ना, कहता नहीं एक लाख नहीं दो लाख दो, क्योंकि उसको पता चल गया कि हम मुस्लिम नहीं है, इनको लूट लेता हूँ। कई लोगों के ऐसे डिफेक्ट हो रखा है दिमाग में। मेरे एक दोस्त के टर्की में हुआ था, हॉट एयर बैलून की राइड जो बहुत फेमस चल रही है ना आजकल टर्की में, तो वो हॉस्टल में बैठा था दोस्त मेरा, जैसे ऐसे ही बैठा, एक एजेंट आया और इनसे बात कर रहा है, मुस्लिम हो, एजेंट भी मुस्लिम है। तो फिर वो कहता कि आपको होटल बैलून करनी है? तो ये कहता हाँ करनी है। तो फिर वो कहता ठीक है आप मुस्लिम हो? तो वो कहता हाँ। तो वो कहता ठीक है आपके लिए पचास डॉलर। मेरे दोस्त के पास आया कि आपको करनी है, मेरा दोस्त बोला हाँ। वो दोस्त सुन रहा है सब कुछ, कहता आप मुस्लिम हो? कहता नहीं मैं मुस्लिम नहीं हूँ। तो फिर कहता आपके लिए साठ डॉलर।
बताओ।
उन बंदों से वो कह रहा है कि आप मुस्लिम हो ना इसलिए मैं आपसे ज़्यादा पैसे नहीं लूँगा। तो ये मेरे को थोड़ी बात अजीब लगी कई लोगों की, मतलब सब लोग नहीं करते, काफ़ी अच्छा ट्रीटमेंट भी मिला है मेरे को मुस्लिम कंट्रीज़ में। और सबसे ज़्यादा हॉस्पिटेबल जो कहते हैं वो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं। ईरान बहुत ज़्यादा हॉस्पिटेबल है, अफ़गानिस्तान के लोग इतना मानते हैं इंडियंस को, जबकि वो मुस्लिम है, पाकिस्तान से हेट करते हैं और इंडियन से लव करते हैं अफ़गानिस्तान के लोग, जो तालिबान है।
भाई वही है, कैसे कैसे लोग टकरा जाएं वो उस पे डिपेंड करता है, बाकी अच्छे लोग भी हैं बुरे भी हैं।
हाँ वही उनके दिमाग में डिफेक्ट है।
मुस्लिम कंट्रीज़ में ये भी ना काफ़ी चीज़ें प्रोहिबिटेड है, आमतौर की चीज़ें जो होती हैं।
हाँ वो है। हाँ देश टू देश है वहाँ पे, जैसे दुबई बहुत ओपन हो चुका, दुबई में आप कुछ भी करो कोई दिक्कत नहीं है। अब ऐसी मतलब किसी और मुस्लिम देश में जाओगे तो आपको ये नहीं करना। मैं कतर में लैंड हो रहा था, मैं कतर में प्लेन से लैंड हुआ इंटरनेशनल एयरपोर्ट में, अनाउंसमेंट क्या चल रही है एयरलाइन में कि हमारा रमादान का महीना चल रहा है तो आप खाना मत खाना पब्लिक में। तो यार ये तो मेरे को गलत लगा, क्योंकि यार इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे सब लोग आ रहे हैं ना यार, किसी को भूख लगी हो किसी को, मैं कहाँ टॉयलेट में छुप के थोड़ी ना खाऊंगा। तो ये प्रोहिबिशंस मतलब थोड़ी ज़्यादा है।
और मुस्लिम कंट्रीज़ में काफ़ी क्लब्स है, क्लब्स वगैरह में जाना भी प्रोहिबिटेड है, क्लब्स है ही नहीं मतलब वहाँ पे।
क्लब्स तो भाई मेरे को मुस्लिम कंट्रीज़ में मिले ही नहीं, मतलब लेबनान में मिले हैं, लेबनान काफ़ी पार्टी के लिए फेमस कंट्री है, लेबनान में क्लब्स थे, वहाँ पे ओपन माइंडेड लोग हैं। जहाँ जहाँ धीरे धीरे ओपन माइंड होते जा रहे हैं ना, वहाँ पे क्लब्स बनते जा रहे हैं मुस्लिम कंट्रीज़ में भी। ओमान में क्लब्स हैं, दुबई में क्लब्स हैं, अबू धाबी में भी हो गए हैं अब। तो जो जो जितना माइंड ओपन होता जाएगा भाई उतने ज़्यादा मतलब होते जाएंगे।
भाई आप यूएस के बारे में बता रहे थे कि जैसे यहाँ पे आमतौर पे परचून की दुकान होती है, वहाँ पे आमतौर पे गन्स गन्स की दुकान है, मतलब तुम गन ले सकते हो, तो वो एक्सपीरियंस बता जो आप गए थे एक।
भाई मैंने अपने दोस्त को बोला, वो आठ दस साल से यूएस रह रहा है, मैंने कहा यार गन की दुकान देखनी है मेरे को, मैंने चला रखी है गन, रशिया वगैरह में चला रखी है गन, सारी चला रखी है। मैंने कहा मेरे को खरीदनी है यार गन, मेरे को दिलवा के ला और हम चलाएंगे अपना फार्म में। तो वहाँ पे ना आप गन क्या भाई ग्रेनेड भी खरीद सकते हो यार, ग्रेनेड खरीद लो, आपका प्लॉट है, मतलब वहाँ पे ना यूएस बहुत बड़ा है, पॉपुलेशन बहुत कम है, तो बड़े बड़े प्लॉट होते हैं लोगों के पास, अपने प्लॉट में जाके ग्रेनेड फेंक दो भाई, कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा।
ऐसी मतलब एक्सपीरियंस के लिए बस देखने के लिए।
खाली एरिया होना चाहिए, मतलब उनका वो है रूल्स हैं कि नेशनल पार्क पास में नहीं होना चाहिए, सिटी नहीं होनी चाहिए, पर अगर आपके पास बिल्कुल बंजारे में खाली प्लॉट है वहाँ जाके ग्रेनेड फेंक लो आप, ए के फोर्टी सेवन चलाओ, अपनी खरीद की मशीन गन चलाओ, कुछ भी चलाओ। तो हम गन की दुकान में गए, जो राइफ पिस्टल्स वगैरह थी, पिस्टल रिवॉल्वर, वो तो मतलब काउंटर्स में अंदर रखी थी, ग्लास वाले काउंटर में सबका प्राइस लिखा हुआ है, कौन सी सेकंड हैंड है, कौन सी पुलिस वालों के द्वारा ओन्ड है, और कौन सी डिब्बे के साथ है, कौन सी बिना डिब्बे के है, कौन सी नई है, ये सारी कैटेगरीज थी वहाँ पे। और जो rifles, short gun, machine gun, ये सारी ओपन रखी है, क्योंकि पिस्टल्स का क्या है, लोग चोरी करके ले जाएंगे, चोरी का सिस्टम है ना वहाँ पे। पर मेरा दोस्त कह रहा भाई इस दुकान में चोरी नहीं होती, यही धाएं धाएं कर देंगे।
और किस रेट पे मिलती है? रेट बता।
भाई रेट मैं आपको बताता हूँ, हमको सबसे सस्ती जो पिस्टल मिली थी वहाँ पे एक सौ सत्तर डॉलर की, दस हज़ार रुपये की।
कुछ भी नहीं है भाई, इतने में तो नकली दिवाली की बंदूकें मिलती हैं।
हाँ यार गन गन है भाई। सही बात है भाई।
और मतलब नॉर्मल सी जो आपने मूवीज़ में देखी होगी, जो हिटमैन वगैरह यूज़ करते हैं, जो कौन सा है वो जॉन विक यूज़ कर, वो छः सौ डॉलर तक मिल जाएगी आराम से।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा। वो तो प्रॉपर माउजर गन होती है।
अगर आपके घर पे कोई बंदा घुस गया, ठीक है, आपका प्राइवेट प्रॉपर्टी है, आपके घर में बंदा घुस रहा है और आपको लग रहा है कि ये मेरा दोस्त नहीं है, ये कुछ नहीं है, और आपके पास रीज़न है कि वो आपके आपको हार्म पहुंचाने वाला है, आप शूट कर दो उसको, कोई कुछ नहीं करेगा,
हाँ।
फ्री फ्री होल्ड है इस चीज़ में।
फ्री होल्ड है। वहाँ पे अगर लिखा है ना this is private property no trespassing, और अगर आप घुस गए, बंदे ने देख लिया, उसका दिमाग सटक गया कि मैं तो इसको गोली मारूंगा, मार देगा गोली।
बेशक कोई गलती से ही घुस गया, कुछ देख रहा हो या
हाँ, अगर उसका दिमाग सटका हुआ, आप उसकी प्राइवेट प्रॉपर्टी में घुस चुके हो, वो आपको गोली मार देगा और उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी जब तक कि वो बोर्ड लगा हुआ है। अगर वो बोर्ड नहीं लगा, आप घुस गए और उसने मार दी, तो उसके ऊपर कार्रवाई हो जाएगी।
हम्म।
भाई वहाँ की पुलिस भी बहुत वेल मैनर्ड है, जैसे इंडिया की तरह नहीं है भाई।
कंपैरिजन करो भाई आप बता रहे थे पुलिस और यहाँ की पुलिस का कंपैरिजन बताओ जरा थोड़ा पता लगे हमें।
चलो मान लो कि आप इंडिया में गाड़ी चला रहे हो, मैं पुलिस वाला हूँ, मैंने आपकी गाड़ी रुकवाई है, पीयूष गाड़ी रोक भाई, चल अपना दिखा दे ड्राइविंग लाइसेंस दिखा दे, इंश्योरेंस कागज, सारी चीज़ निकाल चल। तो आप क्या करोगे?
लो सर लो ये लो देख लो।
हाँ देख लिया मैंने, अरे मेरे को लग रहा है कागज़ तो ठीक है भाई तेरे, पर तने लगा रखी है, टेस्ट करवा ले, इसमें फूक मार, तो क्या करोगे भाई?
हाँ सुंग मैं सुंगवा देंगे क्यों नहीं पी रखी?
सुंगवा देंगे। अब पुलिस वाले जुबान तो नहीं लड़ाओगे, नहीं कर रहा ये कर, कर रहा, तो अब आप बन जाओ भाई वहाँ के पुलिस वाले और मैं वहाँ का नागरिक बनता हूँ अमेरिका का।
ठीक है ठीक है।
सेम चीज़ पूछो,
हाँ भाई गाड़ी साइड लगा साइड लगा।
लगा ली, नहीं दिखाऊंगा, क्यों?
ला भाई लाइसेंस ला अपना।
मैंने क्या जुर्म किया है?
ओवर स्पीडिंग
आपके पास प्रूफ है?
है।
क्या है?
ये देख भग रही है तेरी नब्बे के ऊपर।
अब वो उनके पास स्पीड गन होती है भाई, और उनकी बॉडी पे कैमरा लगा होता है। जब अपनी गाड़ी से बंदा उतर के आएगा और आपकी गाड़ी तक आएगा और आपसे सारी बातें करेगा, जब तक आपका चालान नहीं कट जाता उसका कैमरा ऑन रहेगा।
और अगर ये बोल दिया कि दारू पी रखी है सुंगा भाई अपना वो।
भाई मेरे को लग रहा है तेरा नाक खराब है, चल निकल यहाँ से।
अच्छा मतलब तू तड़ाक कर सकते हो पूरी।
तू तड़ाक, fuck off, go to hell, your mother sister, जो बोलना है पुलिस वाले को बोल दो सीधा। अगर वहां पे आपकी गाड़ी में दारू की बोतल उसको दिख गई खुली हुई, तो आप गए जेल में।
अगर खाली है मतलब है ही नहीं उसमें दारू।
खाली है तब भी ना, खुली हुई दारू की बोतल खाली है तो मतलब खुली हुई है, तो उसको अगर दिख गई तो आपकी वो कुछ नंगा करके भी चेकिंग ले सकता है आपकी, वो फिर कहेगा रोड पे नंगा हो जाओ तो आपको होना पड़ेगा।
अच्छा।
फिर उसके बाद सारे राइट्स आ जाते हैं। अगर मान लो आप ओवर स्पीडिंग कर रहे हो तो उसके बाद सारे राइट्स आ गए। अब अब आपको कहेगा ना गाड़ी चेक करा पूरी, आप चेक कराओ, पर जब तक आपने जुर्म नहीं करा है पुलिस वाला कुछ नहीं कर सकता आपके साथ। चाहे पंद्रह साल के बच्चे हो और आप चला रहे हो गाड़ी, आप वो कहेगा भाई मेरे को तो छोटा लग रहा है, तो आप कह दो कि मेरे को तो पुलिस वाला नहीं लग रहा साले, दिखा अपना आईडी, दिखाएगा आईडी, मेरे को लग रहा है नकली है ये, कुछ भी बोल दो।
अच्छा। मतलब सबूत चाहिए उसे भी तुम्हें कुछ बोलने के लिए।
हाँ
इंडिया में सबूत नहीं चाहिए इंडिया में आ उतर आ जा।
लगा दो कैमरे यहाँ पे, बॉडी कैम लगे होते हैं हर जगह वहाँ पे लोगों के, पुलिस वालों के, कि भाई कुछ भी कर रहा है।
रिकॉर्ड हो रहा है वो।
और अगर उसने आपको गलत चालान दिया, आपको हरास करा उस बंदे ने और कोर्ट में चले गए, आपको उसको सबमिट करनी पड़ेगी रिकॉर्डिंग, सीधा आप मिलियन डॉलर जीतोगे वहाँ पे।
पुलिस वाले के अगेंस्ट।
पुलिस वाले के अगेंस्ट, वो आपको पुलिस डिपार्ट, हाँ गलत निकला वो बंदा तब।
अगर वो गलत निकला तो।
और अगर मतलब आप आप गलत हो और आप कोर्ट में चले गए, ढाई सौ डॉलर का चलान है आपका और आप कोर्ट में चले गए कि भाई मेरे को ये चलान माफ़ कराना, जैसे चले जाते हैं ना इंडिया में भी,
हाँ हाँ।
हाँ।
तो जज पता है पहले क्या बोलेगा, भाई सुन, या तो तू इस चलान को अभी भर दे, और अगर तू गलत निकला ना तो मैं डबल कर दूंगा चलान, तो मेरा टाइम वेस्ट मत करियो, तू सोच समझ के केस कर।
अच्छा।
तो वहाँ पे ऐसे भीड़ भड़क्का भी नहीं मचा रहता, जिसको लग रहा है कि मैं गलत हूँ वही केस करता है। तो बहुत मेंटेन्ड सिस्टम, मेरे को भी डर नहीं लगा वहाँ पे गाड़ी चलाने में, क्योंकि मैं जब मेरे दोस्त ने कहा जब तक तू ओवर स्पीडिंग नहीं कर रहा ना और कुछ लेन वेन इधर उधर नहीं कर रहा है ऐसे ऐसे, पुलिस वाला कुछ नहीं कह सकता।
हाँ। और ऊबर वगैरह में भी वो सेफ्टी के लिए हमेशा राइड में कैमरा ऑन करके चलते हैं।
अपने क- क-
एक बोनट कैम, मतलब मेरा एक्सपीरियंस है यूएस का कि बोनट कैम एक अलग रहता है कि वो रिकॉर्ड करता रहता है कि सामने किसी की ठुके तो वो रिकॉर्ड हो जाए इंश्योरेंस के लिए। और वो एक अंदर भी कैम, दो कैमरा थे उसमें कि कस्टमर से कभी बहस हो जाए तो मेरे पास प्रूफ रहेगी क्या क्या बात चली है, तो उस वे में भी वो थोड़े
हाँ भाई वहाँ के इंश्योरेंस का भी अलग है ना। यहाँ पे क्या होता है, गाड़ियों का इंश्योरेंस होएगा, आपकी आपकी गाड़ी का इंश्योरेंस होगा, है ना, कोई भी जाके चला ले, तू चला ले, तू चला ले, कोई भी चला लो, ठीक है। वहाँ पे क्या होता है, बंदों का इंश्योरेंस होता है। अगर मैं गाड़ी चला रहा हूँ ना तो मैं कितना एक्सपीरियंस ड्राइवर हूँ, मैंने कितनी बार गाड़ी ठोकी है, मेरी गाड़ी किस स्टेट में रजिस्टर्ड है, किस एरिया में रजिस्टर्ड है, उसके हिसाब से मेरे को इंश्योरेंस मिलेगा। मान लो कि मैंने आज गाड़ी ली, मेरे को मिला पर महीने का इंश्योरेंस होता है वहाँ पे। मान लो कि आज मेरा पाँच सौ डॉलर का इंश्योरेंस है एक महीने का, मैंने गाड़ी ठोक दी तो अगले दो सालों तक मेरा इंश्योरेंस आठ सौ डॉलर जाएगा।
हम्म।
तो वहाँ पे बंदों का इंश्योरेंस होता है, इसलिए बंदे क्या करते हैं, वहाँ पे गाड़ी आप चला रहे हो, आपकी गाड़ी के आगे आके कूद जाएंगे, आप उसकी अगर हड्डी टूट गई, नाटक ही करेगा पहली बात तो वो, ठीक है, अगर हड्डी टूट गई तो आपका घर बिक जाएगा उसके केस में।
अच्छा ये भी करते हैं।
एक मिलियन डॉलर तक का कॉम्पनसेशन, एक मिलियन डॉलर, दो मिलियन डॉलर, ये सब मिलता है।
ये क्या सीन है जानबूझ के गाड़ी के आगे आ जाएंगे।
इसलिए वो कैमरा लगा के रखते हैं कि देखो जी ये जानबूझ के कूदा है। वहाँ पे एक लड़की ने केस कर दिया था कि वो क- पता नहीं स्टारबक्स में गई थी, कहाँ गई थी, उसने कहा भाई मेरे हाथ पे कॉफ़ी गिर गई और कॉफ़ी ज़्यादा गर्म थी,
कॉशन नहीं लिखा था उस।
और वो केस जीत गई, उसको तीन मिलियन डॉलर मिले हैं, और उसने प्रूव कर दिया कोर्ट में कि कॉफ़ी गर्म थी।
वाह, उसकी तो पुश्ते भी बैठे के खाएंगे।
हाँ तो यूएस में ना कोई भी किसी को सू कर देता है, जैसे यहाँ डिफेमेशन आजकल फेमस हो रखा है ना, डिफेमेशन, वहाँ पे सू कर देता है कोई भी किसी को।
हाँ। वहाँ पे लॉयर्स की बहुत इनकम है ना?
भाई वहाँ पे मैं बताऊँ सबसे ज़्यादा तो ट्रक वाले कमाते हैं।
भाई ट्रक वालों का बताओ, यूएस कनाडा दोनों में दोनों में सिमिलर सीन है।
सिमिलर सी सीन है भाई, वहाँ पे होता है पर माइल के हिसाब से कमाता है बंदा, कि सेवेंटी सेंट्स पर माइल मिलेगा उसको, ठीक है। तो लगभग ट्रक वाले वहाँ पे जो कमाते हैं, जो ओवर टाइम कर रहे हैं, थोड़ा इलीगल भी चलाते हैं वो, उनके ट्रक में ना एक डिवाइस लगा होता है, उसमें आपको आईडी लॉगिन करनी होती है। आप आठ घंटे तक चलाओ, दो घंटे का रेस्ट लो, फिर दो घंटे चला सकते हो, दस घंटे तक लीगल है। वो क्या करेंगे, ट्रक वाला जो मालिक है वो बैठा है अपने घर पे, उसकी आईडी डाल के चलाने लग जाएंगे ट्रक, तो सोलह घंटे चला लेंगे। तो ऐसे करते करते वो महीने का भाई पंद्रह से सत्रह लाख रुपए आराम से कमा लेते हैं यू यूएस में ट्रक वाले।
वाह।
और खर्चा कितना होता है उस हिसाब से फिर
खर्चा मेरे हिसाब से भाई ट्रक वालों को ट्रक में ही सोते हैं जब वो चलाते हैं, ठीक है। न्यूयॉर्क से एलए जाते हैं, एक रूट पड़ता है, चार दिन में पहुंचते हैं वो एलए, अपने ट्रक में ही सोते हैं। पार्किंग का कोई खर्चा है नहीं, उनको पेट्रोल पंप पे लगा के खा सोते हैं और बर्गर वर्गर खा लेते हैं यार, एक डेढ़ लाख रुपए खर्चा होता होगा उनका मुश्किल से। तो सोचो भाई ट्रक वाले, मतलब इंडिया में देखो कैसे हम ट्रीट करते हैं ट्रक वालों को कि चलना ट्रक चलाता है साले। वहाँ पे ट्रक वालों कोई कहता है ना हम ट्रक चलाते हैं, मेरे दिमाग में यही आता है साला बहुत अमीर है ये।
हाँ।
महीने का दस से बारह लाख रुपए सेव कर रहे होंगे।
हाँ बहुत आराम से दस बारह लाख
इसीलिए मोस्टली लोग वहाँ जा भी रहे हैं कि कुछ और कुछ नहीं तो ट्रक चला लेंगे।
ट्रक चला ले, कोई क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए आपको, ठीक है। पर वहाँ के ट्रक चलाने के भाई बहुत अलग ही सीन है। वहाँ पे अगर मतलब मान लो हाईवे पे ट्रक चल रहा है ना और मैंने गाड़ी में खींच के ब्रेक मार दिए, वो ट्रक वाला आपकी गाड़ी उड़ा देगा। वहाँ पे लोगों को यार ब्रेक मारने नहीं आते गाड़ी चलाते हैं जब।
अच्छा जी रोकेगा नहीं।
वहाँ पे अगर आपने हाईवे में खींच के ब्रेक मार दिया ना, पीछे वाला जो है वो गाड़ी ठोक देगा आपकी, ब्रेक नहीं मारेगा वो।
अच्छा जी।
उन वहाँ का ऐसा ही है, वहाँ पे हाईवे पे भाई ब्रेक नहीं मार सकते आप यूएस में।
लेकिन ट्रक चलाने के लिए भी तो कुछ कंडीशंस होती होंगी ना वहाँ पे, ये थोड़ी आम।
हाँ लाइसेंस बनवाना पड़ता, नहीं नहीं कोई नहीं, लाइसेंस होता है, ट्रेनिंग होती है। पहले जो आप ट्रक वाले बनोगे तो आपकी पहले आपके साथ एक एक्सपीरियंस बंदा बैठेगा, जैसे आपने अभी भी सीखा है तो ये बंदा बैठेगा आपके साथ, आपको सिखाएगा छः सात महीने तक, फिर आप अकेले चला सकते हो।
हाँ। और वहाँ पे ट्रकों की ये बात अच्छी है कि सारे ट्रक कवर्ड होते हैं वहाँ पे, इंडिया की तरह नहीं सरिये जा रहे हैं खुले और कुछ एक्सीडेंट हुआ तो।
सामान वामान भी गिर रहा है कुछ।
और यहाँ पे तो ई रिक्शा मतलब छोटे छोटे रिक्शाओं पे सरिये पीछे से लटक रहे हैं भाई, कितना अनसेफ है। बट वहाँ सारे ट्रक कवर्ड होते हैं, बढ़िया लगता
भाई जो ट्रक ओपन है, बड़ा लोड लेके जा रहा है, उसके आगे पीछे गाड़ी चलेगी, वो सायरन चला के कि एक्स्ट्रा वाइड लोड इनकमिंग, तो बंदे साइड हो जाते हैं फिर उससे। और वहाँ पे भाई ट्रक चलते हैं वॉल्वो के, मर्सिडीज़ के, तो देख लो वॉल्वो गाड़ी यहाँ पे कितनी एक्सपेंसिव है, वहाँ पे ट्रक भी इतनी एक्सपेंसिव है, इतने लग्जरी है वहाँ के ट्रकों में सनरूफ है वहाँ पे। <laughs> मैं मैं बैठा था ट्रक वाले का इंटरव्यू ले रहा, कह रहा भाई साहब सनरूफ भी है, मैंने कहा भाई सनरूफ भी है तेरे ट्रक में।
है।
तो सही चीज़ है।
भाई बढ़िया यार, भाई मजा आ गया यार आपसे बात करके, और ऐसा लग रहा है कि कितनी और बातें हम कर सकते हैं वो कम ही होगी, क्योंकि 113 कंट्रीज का एक्सपीरियंस भाई को है और भाई ने इतना ट्रैवल करा है, उसी से रिलेटेड जो इन्होंने सीखा है उसका एक कोर्स भी बनाया है जिसमें इन्होंने सिखाया है आप फ्री में टिकट्स कैसे बुक कर सकते हो, या फिर अपनी टिकट्स जो आप फ्लाइट्स कराते हो, क्योंकि ट्रैवल करने में वही एक मेजर एक्सपेंस होता है, वो उस पर खर्चा कैसे बचा सकते हो, डिस्काउंट्स कैसे ले सकते हो। तो आप उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, भाई का कोर्स भी चेकआउट कर सकते हो, भाई की ट्रैवल जर्नी आप ज्वाइन कर सकते हो, उनका चैनल सब्सक्राइब करके उसका गोल बटन यहाँ स्क्रीन पे भी आ रहा है, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, भाई का इंस्टाग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, तो जाओ भाई की लाइफ से जुड़ो यार, बहुत ही बढ़िया भाई ट्रैवल कर रहे हैं। और अगर आप इंडिया में अभी कुछ दिन और हो तो हम एक और एपिसोड आपके साथ चाहेंगे, तो आप कमेंट करके बताओ अगर आपको पार्ट टू चाहिए तो।
हाँ भाई और क्या।
मेरे को फिर लग रहा है कि कुछ भी नहीं बताया मैंने।
<laughs>
नहीं भाई आपने बहुत बढ़िया चीजें बता दी हैं, मजा आया बहुत।
अभी तो ब्राज़ील का किस्सा रह गया, मेरे को चाकू लगने वाला था बहुत।
वो अच्छा, तो नेक्स्ट टाइम लेंगे इसको।
तो भाई ये हमने एक हाइप छोड़ दी ना लास्ट में ऑडियंस के लिए कि भाई को चाकू लगने वाला था, ये हम कवर करेंगे नेक्स्ट एपिसोड में।
<laughs>
डन है दोस्तों।
तो चलो जी मिलते हैं नए podcast में। हमारी वेबसाइट चेकआउट कर लो जहाँ से आप ये प्यारे कपड़े ले सकते हो जाकर, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। एंड मिलते हैं नए podcast में, टिल then bye bye, जय श्री राम।